Hey guys, what's up, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से session में। हम कर रहे हैं Fast Track Taxation और आज इसका थर्टी थर्ड लेक्चर है, थर्टी थर्ड लेक्चर है। सर एक बात बताओ, आज आप यहाँ पर आ, कैसे, आज हम स्मार्ट बोर्ड में क्यों नहीं है? स्मार्ट बोर्ड में इसलिए नहीं है क्योंकि अभी तीस मिनट पहले, अभी आधे घंटे पहले जब मैंने स्मार्ट बोर्ड ऑन करने की कोशिश की और ऊपर वाली लाइट्स ऑन करने की कोशिश की तो फिर ना तो स्मार्ट बोर्ड चला ना तो लाइट्स चली। ऐसी प्रॉब्लम्स होती रहती हैं। तो अगर स्मार्ट बोर्ड वगैरह चल जाता तो शायद मैं पंद्रह मिनट पहले से शूटिंग स्टार्ट कर देता, लेकिन स्मार्ट बोर्ड मेरा नहीं चल पाया। तो लेकिन फिर अब मैंने सोचा मैं क्या करूं, या तो मैं शूटिंग छोड़ देता, लेकिन मैंने सोचा कि the show must go on, तो फटाफट से यहां पर ये आईपैड वगैरह कनेक्ट किया और हम लोग यहां पर आ गए हैं। तो हो सकता है कि आज वाली और कल वाली क्लास आपको इसी में मिले, क्योंकि दो दिन की क्लासेस अब मैं रिकॉर्ड करने जा रहा हूं। Uh, लेकिन uh, उसके बाद परसों से जो परसों वाली जो आपकी क्लास होगी वो मोस्ट प्रॉब्ली स्मार्ट बोर्ड पे मिलेगी, because we don't know कि स्मार्ट बोर्ड को ठीक होने में अभी कितना टाइम लगेगा। अनफॉर्चुनेटली uh, ये ऐसा हो गया है, बट कोई बात नहीं। कंटेंट से मतलब है, स्लाइड से मतलब है, कंटेंट uh, वही है, पढ़ाने वाला वही है, स्लाइड्स वही है, उसी फॉर्मेट में है, ठीक है, उसी फॉर्मेट में है। तो ऐसा नहीं है कि दूसरे फॉर्मेट में, तो सब कुछ एग्जैक्टली वैसे ही है। It's just मैं खड़ा होके नहीं, मैं बैठ के पढ़ा रहा हूं, बस इतना सा फर्क है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं। आ, हम लोग आज डीटी का आखिरी चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, डायरेक्ट टैक्स वाले पोर्शन का आखिरी चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, and that is TDS, TCS and advance tax. अच्छा मेरी बात जरा ध्यान से सुनना, ये वाला चैप्टर ना हम लोग डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास में नहीं करेंगे, इस वाले चैप्टर को हम बहुत थोड़ा थोड़ा करके करेंगे। और मैंने इसके लिए टोटल पांच क्लासेस शेड्यूल की हुई हैं। हो सकता है हर क्लास में भी 45 मिनट्स की हो या मे बी वन आवर की हो, उससे ज्यादा की नहीं हो, ठीक है। और उसके पीछे का रीजन है क्योंकि अगर आप लोगों ने पहले TDS, TCS, advance tax पढ़ा है तो आप लोगों को पता होगा कि इसमें कंटेंट बहुत ज्यादा है, इसमें याद करने का बहुत कुछ है, राइट। और मैं चाहूं तो एक ही दिन में पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा भी सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नोट्स मेरे पूरे हो जाते हैं तभी मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूं, अदरवाइज मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट ही नहीं करता। तो ऐसा नहीं है कि मेरे नोट्स पूरे नहीं है, नोट्स एकदम पूरे हैं, आपको आज ही पूरे के पूरे नोट्स मिल भी जाएंगे, ठीक है, आ, मिल गए होंगे इनफैक्ट अभी तक तो। बट the point is कि हम थोड़ा थोड़ा करके करेंगे। मैं एक दिन में बहुत लिमिटेड चीजें आप लोगों को करवाऊंगा, क्योंकि अलग अलग टाइप की बहुत सारी चीजें हैं, छोटी छोटी बहुत सारी चीजें हैं, तो I don't want you to feel afraid और you know overwhelmed के भाई साहब इतना सब कुछ है, ये याद कैसे होगा। तो थोड़ा थोड़ा करके जब हम लोग चलेंगे तो आप लोगों को ये याद हो जाएगा, राइट। और कभी भी बहुत ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है इस वाले चैप्टर में कि ये इतनी सारी छोटी छोटी लिमिट्स हैं, इसको कैसे करेंगे कैसे करेंगे। हम लोग इवेंचुअली जब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, और उस टाइप के क्वेश्चंस की आप आपकी ऑटोमेटिकली हम लोग क्लास में प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि टेंशन लेने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है। क्लासेस की ड्यूरेशन छोटी होगी, हम लोग, मैं चाहता तो डेढ़ डेढ़ घंटे की आराम से तीन या चार क्लासेस में टॉपिक खत्म कर सकता था, लेकिन नहीं, इसको हम लोग पांच क्लासेस में ही करेंगे, छोटी छोटी क्लासेस में करेंगे, जिससे आप लोग ज्यादा से ज्यादा रिटेन्ड रख पाओ, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, आप लोग यहाँ पर मेरे बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। ये मेरा शेड्यूल है, रोज रात को 9 बजे यहाँ पर आपकी क्लास चलती है मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए। और अनअकैडमी प्लस पर एकाग्रता बैच हम लोगों का स्टार्ट हो चुका है नवंबर 23 के स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें मैं दोपहर को 12 बजे लाइव आ जाता हूँ। मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए मैंने एक Strategy Session लिया था, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें मैंने डिस्कस किया है कि आपको सिंगल ग्रुप देना चाहिए, बोथ ग्रुप्स देना चाहिए, रिवीजन वगैरह कैसा करना चाहिए। तो प्लीज उसको जरूर देखना, क्योंकि कुछ और फॉलो करो या ना करो, लेकिन वो रिविजन शेड्यूल जरूर फॉलो, फॉलो कर लेना, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अ, जितने भी ये शुरुआत से लेकर अभी तक हमारे फास्ट ट्रैक वाले लेक्चर्स हुए हैं, अ, पूरे के पूरे डीटी के, उन सब की एक प्रॉपर Playlist आप लोगों को वहां पर मिल जाएगी। I keep on seeing, uh, I still keep on seeing new students joining every day and they, uh, ask कि अगर हमने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो क्या अभी से करके भी हम लोग डीटी को क्लियर कर सकते हैं या CA Intermediate May 23 clear कर सकते हैं? And the answer is yes. बस आपको मेहनत थोड़ी सी ज्यादा करनी होगी, लेकिन पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। इन फास्ट ट्रैक लेक्चर्स को देखकर आप आराम से क्लियर कर सकते हो। अ, पहली बार भी अगर आप देखोगे तब भी आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि मेरी स्पीड अच्छी खासी स्लो चल रही है, कॉन्सेप्ट्स हम लोग सारे के सारे कवर कर रहे हैं, it's just multiple times repetition नहीं हो रहा है। एग्जाम्पल्स बहुत सारे एक ही चीज को, सब, एक ही चीज के बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं नहीं दे रहा हूं, बस थोड़ा सा फास्ट ट्रैक मोड में चल रहा है, एक पेस में चल रहा है, ठीक है। और नोट्स वगैरह भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो चलो सर स्टार्ट करते हैं अपना topic TDS TCS advance tax. तो मैं आपको पहले इसका एक बेसिक फंडा बता देता हूँ। बेसिक फंडा ये होता है कि, अ, सपोज मैं हूं, ये हूं मैं, ठीक है, ये हूं मैं, ये हूं मैं, राइट, और ये हो आप, ये हो आप, राइट। आप सपोज मेरे यहाँ काम कर रहे हो और मैंने आपको सैलरी दी, मैंने आपको सैलरी दी, ठीक, मैंने आप लोगों को, मैंने आपको सैलरी दी। अब अगर आपकी सैलरी सपोज 30,000 रुपीस की बनती है महीने की, अब अगर सपोज आपकी सैलरी 30,000 रुपीस महीने की बनती है तो मैं इसमें से 3,000 रुपए काट लूंगा, मैं इसमें से 3,000 रुपए काट लूंगा और मैं आपको सिर्फ 27,000 रुपए ही पे करूंगा, मैं आपको सिर्फ 27,000 रुपए ही पे करूंगा। ये जो 3,000 रुपए मैंने आपके, अ, आप, ये जो 3,000 रुपए मैंने आप में से डिडक्ट किए, आपकी सैलरी में से डिडक्ट किए, इसको मैं गवर्नमेंट को जमा कर दूंगा आपके बिहाफ पर, ठीक है, इसको मैं गवर्नमेंट को जमा कर दूंगा आपके बिहाफ पर। और फिर जब आप साल के एंड में अपनी टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करोगे, जब आप साल के एंड में अपनी टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करोगे तो ये जो 3,000 मैं ऑलरेडी आपके बिहाफ पर सरकार को जमा कर चुका हूं, आप इसको यहां पर माइनस कर दोगे और इसी को हम लोग कहते हैं कि आपको TDS का क्रेडिट मिल गया, आपको TDS का क्रेडिट मिल गया। इसी चीज को हम लोग कहते हैं कि आपको TDS का क्रेडिट मिला, ठीक है। और इससे रिलेटेड हम लोगों ने बहुत सारी बातें की हैं। कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम और टैक्स पेबल वाला जो चैप्टर है उसमें तो हम लोगों ने कितने सारे, अ, इस टाइप के क्वेश्चंस किए हैं जिसमें TDS का क्रेडिट मिला है। जब हम लोग वो निकालते थे ना, टैक्स पेबल निकालते थे, तो फिर उसमें यही तो होता था कि TDS, TCS और advance tax का आपको क्रेडिट मिलता था, राइट।
अच्छा, ये जो तीन हजार रुपए मैंने काटे, इसी को बोला जाता है tax deducted at source. क्या बोला जाता है? इसी को बोला जाता है tax deducted at source. ये क्यों होता है? जिससे सरकार को आपकी इनकम का पैसा, आपकी इनकम पर जो भी टैक्स होता है वो प्रीवियस ईयर में ही मिल जाए। हम लोगों ने बेसिक्स ऑफ टैक्स रेट्स में, जब हम लोगों ने बेसिक्स वाला चैप्टर किया था ये फास्ट ट्रैक में भी, तब मैंने आपको बताया था कि प्रीवियस ईयर वो ईयर होता है जिस साल आप पैसा कमाते हो। तो जिस साल आपने जो भी पैसा कमाया उस पैसे के लिए, जिस साल आपने वो पैसा कमाया that is previous year, और अगला साल is known as the assessment year, जिस साल आप उस पैसे पर टैक्स पे करते हो। लेकिन इसमें प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज ये आती थी कि लोग सारा पैसा उड़ा देते थे और अगले साल टैक्स पे करने के लिए कुछ पैसा बचता ही नहीं था। तो सरकार ने तीन मोड्स निकाले, TDS, TCS और Advance Tax, जिसमें सरकार ने ये कहा कि भैया जिस साल आप पैसा कमा रहे हो उसी साल टैक्स पूरा का पूरा आप हमें जमा कर दीजिए, ठीक है। तो उनमें से एक मोड ये है TDS का, उसमें से एक मोड ये है TDS का कि tax deducted at source. Tax deducted at source क्यों कहा जाता है? क्योंकि आपके लिए what was the source of income, source of income was Nishant, ठीक है। मैं दे रहा हूं ना आपको पैसे, और मैंने ही आपके पैसे में से तीन हजार रुपए काट के जमा कर दिए सरकार को। तो आपके सोर्स ने, आपकी इनकम का सोर्स कौन? मैं। आपकी इनकम के सोर्स ने ही आपको पैसे देने देते समय उसमें से पैसे काट के सरकार के खाते में जमा कर दिए। Hence this is known as tax deducted at source. Who deducted the tax? The source of income deducted the tax, right? Hence tax deducted at source, right. इसी तरह से TCS भी होता है। TCS में क्या होता है वो हम बाद में बात करेंगे, Advance Tax में क्या होता है वो हम बाद में बात करेंगे। अभी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना TDS का कॉन्सेप्ट, ठीक है। अलग-अलग टाइप के पेमेंट्स के लिए, अलग-अलग टाइप के पेमेंट्स के लिए अलग-अलग रूल्स बने हुए हैं TDS के, और, अ, क्या वो रूल्स हैं, किस समय कौन सा, कौन से वाले पेमेंट को करते समय कौन सा वाला रूल अप्लाई होगा, वही सारी चीजें हम लोग यहां पर अभी पढ़ना शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन वगैरह मैं आपको बता चुका हूं, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। Tax deducted at source का मतलब मैं आपको बता चुका हूं, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। रेट्स ऑफ TDS, अब देखो मैंने तो आप लोगों का, आपने यहां पर नोटिस किया होगा कि मैंने दस परसेंट TDS काटा, ठीक है, आपको तीस हजार रुपए की सैलरी दी पर आपका दस परसेंट TDS काटा, पर यह सही नहीं है, ठीक है। सैलरी के केस में दस परसेंट TDS नहीं कटता है, सैलरी के केस में दूसरी तरीके से टैक्स डिडक्ट किया जाता है। कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा, ये मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल के फॉर्म में बता रहा था, ठीक है, ये मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल के फॉर्म में बता रहा था। अब आओ देखो, the recipient is required to furnish his PAN to the payer, ठीक है। रेसिपिएंट, रेसिपिएंट मतलब आप, रेसिपिएंट मतलब कौन? आप। तो आपको मुझे अपना पैन देना पड़ेगा, आपको मुझे अपना पैन देना पड़ेगा। The recipient furnishes his PAN to the payer, the, uh, if the recipient furnishes his PAN to the payer, the payer is required to deduct tax at the prescribed rates. अगर आपके पास, अगर आपने मुझे अपना पैन नंबर दिया हुआ है, अगर आपने मुझे अपना पैन दिया हुआ है, तो मैं प्रिस्क्राइब्ड रेट्स पर, जो भी सेक्शन में रेट्स प्रिस्क्राइब्ड हैं उन्हीं रेट्स पर मैं TDS काटूंगा।
However, if recipient does not furnish his PAN to the payer, लेकिन अगर आपने मुझे अपना पैन नहीं दिया है, the payer is required to deduct at the prescribed rate or 20% whichever is higher, right? तो सपोज आपसे आपने मेरे को पैन नहीं दिया है और या सपोज आपने मेरे को पैन दिया है, और अगर पैन दिया है तो जिस भी चीज के लिए मैं आपको पैसा पे कर रहा हूं उस चीज के लिए लॉ में प्रिस्क्राइब्ड है कि 5% TDS काटो। मैंने कहा ठीक है मैं 5% TDS काटूंगा, राइट। अब अगर आपने मुझे पैन नहीं दिया है तो फिर मैं 5 नहीं, मैं 20% TDS काटूंगा, मैं 20% TDS काटूंगा। अब आपके मन में आ रहा होगा सर फर्क क्या पड़ रहा है, ये 20% भी तो मैं, आप मेरे बिहाफ पर गवर्नमेंट को ही जमा करोगे? मैं कहूंगा हाँ। फिर आप कहोगे कि तो सर इस 20% का जो आपने काट के मेरे बिहाफ पर गवर्नमेंट को जमा किया है, क्या अल्टीमेट टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करते समय मैं इसका क्रेडिट ले सकता हूं? मैं कहूंगा हाँ। फिर आप बोलोगे तो सर प्रॉब्लम क्या है, काट लो 20%, ठीक है काट लो 20%। नहीं तो प्रॉब्लम ये हो जाती है कि आपके पास लिक्विड कैश तो कम आएगा ना, आपके पास लिक्विड कैश कम आएगा। अभी क्या हुआ, इसी वाले एग्जाम्पल में देखो, इस वाले एग्जाम्पल में मैं आपको तीस हजार रुपए दे, मैं आपको तीस हजार रुपए देने वाला था और 10% के रेट से सपोज मैंने तीन हजार रुपए आपके काटे, तो आपके हाथ में कितना आया, आपके हाथ में सत्ताईस हजार रुपए आया, आपके हाथ में सत्ताईस हजार रुपए आया। अब अगर मैं बोलूं कि नहीं नहीं मैं तो 20% के रेट से काटूंगा, मैं 20% के रेट से काटूंगा, तो मैं यहाँ पर छह हजार रुपए काट लूंगा, तो आपके हाथ में कितना आएगा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज आएगा। तो आपको तो दिक्कत होगी ना अल्टीमेटली, आपको सत्ताईस हजार रुपये मिल रहा था, अब आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड मिल रहा है। तो हो सकता है आपकी कोई इमीडिएट लाइबिलिटी आने वाली हो, हो सकता है कोई इमीडिएट खर्चा आने वाला हो जिसको आपने सोचा हो कि आप इसको पे करोगे, लेकिन वो आप नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके पास हाथ में वर्किंग कैपिटल कम हो जाएगा। ठीक है, इसी वजह से जहां पर भी आप काम वाम करो तो वहां पर आपको पैन फर्निश कर देना चाहिए। अनअकैडमी को भी मैंने अपना पैन फर्निश किया हुआ है। अनअकैडमी मेरा TDS 10% के रेट से काटता है। एक बार अनअकैडमी ने मेरा मेरा TDS 20% के रेट से काट दिया था, ठीक है, और वो भी दो साल बाद, अभी तीन चार महीने पहले की बात है, तीन चार महीने पहले की बात है। मैं एक बार अनअकैडमी से मेरे को पेमेंट आया और 20% TDS कटा हुआ था, और अच्छा क्योंकि दो साल से दस ही परसेंट के रेट से TDS कट रहा था, राइट, और पैन वैन सब कुछ था, पैन जीएसटी सारा सारे डॉक्यूमेंट्स अनअकैडमी के, समझ में नहीं आया मुझे, मुझे लगा पेमेंट कम दिया गया। मैं, मैंने बात की, मैंने कहा ये पेमेंट मुझे कम क्यों मिला है? <clears throat> तो वो बोलते हैं कि सर आपका पैन नहीं है हमारे पास, तो इसलिए हमने 20% के रेट पे TDS काटा है। मैंने कहा यार हद होती है, यहाँ तो दो साल से मैं काम कर रहा हूँ, सवा दो साल से, सवा दो साल से हो गए, मेरा तीन साल होने वाले हैं जून में अनअकैडमी में काम करते करते, राइट। और आप लोग कह रहे हो मेरा, मेरा पैन नहीं है, पहले दिन से पैन दिया हुआ है, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवा लिया आपकी वजह से, जीएसटी का नंबर आपको दिया हुआ है, और कह रहे हो कि पैन नहीं है, बताओ, कोई बात नहीं। एनीवे, तो ये वाली बात थी। तो पैन अगर नहीं होता है तो फिर हायर रेट से TDS काटा जाता है। अब आओ देखो, Surcharge in health and education cess on TDS. So surcharge in health and education cess is applicable only in the following two cases: payment of salary to a resident or non-resident, या payment या credit other than salary to non-resident or a foreign company, ठीक है। तो सरचार्ज या हेल्थ एजुकेशन सेस लगाया जाता है क्या? तो the answer is yes, surcharge health education cess लगाते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ सैलरी के केस में लगाया जाता है। अगर आप किसी रेजिडेंट को या किसी नॉन रेजिडेंट को आप सैलरी पे कर रहे हो तो फिर सरचार्ज और एजुकेशन सेस भी लगाया जाएगा। लेकिन अगर आप सैलरी के अलावा कोई पेमेंट कर रहे हो तो वो सिर्फ नॉन रेजिडेंट या फॉरेन कंपनी के केस में उस पर सरचार्ज या एजुकेशन सेस लगाओगे। मतलब इंडियन रेजिडेंट को अगर आप अगर आप सैलरी के अलावा कोई पेमेंट कर रहे हो तो फिर सरचार्ज एजुकेशन सेस उस पर नहीं लगेगा। तो अनअकैडमी मुझे क्या सैलरी पे करता है? नहीं, अनअकैडमी मुझे सैलरी पे नहीं करता। अनअकैडमी और मेरा कॉन्ट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्टी का रिलेशनशिप है, राइट। तो अगर Unacademy और मेरा कॉन्ट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्टी भी नहीं, हमारा प्रोफेशनल वो वाला रिलेशनशिप है, मैं प्रोफेशनल सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ अनअकैडमी को, ठीक है। So I provide my professional services to Unacademy. और 194J में, 194J एक सेक्शन होता है, अभी हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो 194J में ये प्रिस्क्राइब्ड है कि अगर कोई प्रोफेशनल सर्विसेज आप लेते हो तो आप उसका 10% TDS काटोगे, राइट। तो अनअकैडमी TDS के ऊपर सरचार्ज या एजुकेशन सेस नहीं लगाता है। अनअकैडमी जब मेरा TDS काटता है तो वो फ्लैट 10% से ही TDS काटा जाता है, ठीक है। I hope ये वाली बात क्लियर हो गई। अब सेक्शन 191 डायरेक्ट पेमेंट, आओ देखते हैं इसमें। सबसे पहली चीज इसमें आती है assessee in default. Assessee in default में क्या होता है कि if any person including the principal officer of a company who is required to deduct tax at source और an employer paying tax to on non monetary perquisites under section 192 1A does not deduct और after deducting fails to pay such tax और does not pay the whole और part of the tax, then such person shall be deemed to be an assessee in default. However, if the assessee himself has paid the tax, this provision will not apply. मैं सिंपल सा मतलब आपको बता देता हूं। यहां पर मैंने आपसे कहा कि ये हूं मैं, मैंने आपको तीस हजार रुपए की सैलरी पे की, राइट। अगर मैं आपका, आपकी सैलरी में से ये तीन हजार रुपए TDS नहीं काटूंगा, अगर मैं ये तीन हजार रुपए TDS नहीं काटूंगा तो I will be called as an assessee in default. मेरी गलती है कि मैंने TDS क्यों नहीं काटा, ठीक है। लेकिन सपोज मैं TDS काटना भूल गया, पर आप इतने अच्छे इंसान हो, आप इतने लॉ अबाइडिंग सिटीजन हो कि आपने पूरे थर्टी थाउजेंड पर जो भी आपका टैक्स निकलता था वो आपने टैक्स सरकार को जमा कर दिया, ठीक है। ऑब्वियसली आपको क्रेडिट मिलेगा ही नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने TDS काटा ही नहीं है, तो आपने पूरे पर जमा कर दिया। तो अगर आपने पूरे पैसे पर टैक्स जमा कर दिया, सरकार को पूरा पैसा मिल गया, तो फिर मैं असेसी इन डिफॉल्ट नहीं कहलाऊंगा। तो यही चीज यहां पर लिखी हुई है कि असेसी इन डिफॉल्ट कौन होता है। Assessee in default is any if any person including the principal officer of a company who is required to deduct tax at source, जिसको टैक्स एट सोर्स करना है, जिसको TDS काटना है, और an employer paying tax on non monetary perquisites does not deduct, या तो मैं TDS काटता ही नहीं हूं, और after deducting fails to pay such tax, या मैं टैक्स नहीं पे करता हूं, या does not pay the whole और पार्ट ऑफ the tax, या फिर मैं पूरा टैक्स नहीं पे करता हूं, then such person shall be deemed to be an assessee in default. However, if the assessee himself has paid tax, this provision will not apply, right? Direct payment of tax where income of the assessee includes the value of specified security or sweat equity shares or allotted or transferred free of cost at a concessional rate to an assessee by an employer being an eligible startup. अच्छा, इसमें आपको याद होगा कि सैलरी के केस में हम लोगों ने बात की थी, सैलरीज वाले चैप्टर में जब हम लोग बात कर रहे थे तो हमने कहा था ना कि अगर आपको ईसॉप्स या स्वेट इक्विटी शेयर्स मिलते हैं तो फिर उसमें आपकी परक्विजिट होती है, वो बेसिकली एक तरह से आपकी परक्विजिट हो गई, ठीक है, profits in lieu of salary हो गए। तो अब ये profits in lieu of salary आपके कब टैक्सेबल होंगे? ये तब टैक्सेबल होते हैं जिस दिन आपने उन ऑप्शंस को एक्सरसाइज किया, राइट। ये सैलरीज वाले चैप्टर में हम लोगों ने बात की थी कि मेरे को आज ग्रांट मिला है, मेरे को आज ऑप्शन ग्रांट हुआ है कि मैं सौ रुपए का शेयर सपोज थर्टी रुपीज में खरीद सकता हूं, तो आज मेरे ऊपर टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी। टैक्सेबिलिटी कब आएगी? जब तीन साल बाद या चार साल बाद मैं इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करूंगा, मतलब when I pay thirty rupees to buy these shares, then जो भी फेयर मार्केट वैल्यू और ये होगा, सॉरी जो भी ये हंड्रेड रुपीज और थर्टी रुपीज का जो डिफरेंस होगा वो मेरे लिए परक्विजिट की वैल्यू होगी, ठीक है। लेकिन इसके एक्सेप्शन क्या था कि अगर एलिजिबल स्टार्टअप से आपको स्वेट इक्विटी शेयर्स या ईसॉप्स मिलते हैं, अगर एलिजिबल स्टार्टअप से आपको स्वेट इक्विटी शेयर्स या ईसॉप्स मिलते हैं तो फिर आपकी टैक्सेबिलिटी को डेफर कर दिया जाता है। कब डेफर कर दिया जाता है? कि आपकी टैक्सेबिलिटी विद इन 14 डेज आपको टैक्स पे करना होगा। Within 14 days, within 14 days कहां से? Within 14 days from the earliest of the following three dates. कौन सी डेट? जिस साल आपको ये ईसॉप्स अलॉट हुए, जिस साल आपको ईसॉप्स अलॉट हुए उस साल के पांच साल बाद, 48 महीने बाद, उस साल का जो भी असेसमेंट ईयर है उसके 48 महीने बाद, मतलब जिस प्रीवियस ईयर में आपको स्वेट इक्विटी शेयर्स अलॉट हुए उसका असेसमेंट ईयर उसके चार साल बाद, मतलब प्रीवियस ईयर से पांच साल बाद, ठीक है। दूसरा, from the date of sale of such specified security और sweat equity shares by the assessee, ठीक है, जब आपने बेच दिया उसके चौदह दिन के अंदर अंदर, या from the date of the assessee ceasing to be an employee of the employer who allotted और transfer to him the such specified security और स्वेट इक्विटी शेयर्स, या जिस दिन आपने नौकरी छोड़ दी उस दिन। तो इसमें क्या होता है कि TDS भी इसी दिन कटेगा, जिस साल टैक्सेबिलिटी अराइज होगी TDS भी उसी साल कटेगा, दैट्स इट, ठीक है, बस इतनी सी बात है। अब आ जाओ एक एक करके हम लोग सेक्शंस देखते हैं। तो सेक्शन 192 आ जाता है सैलरी। तो देखो सैलरी के केस में ना TDS काटना बड़ा आसान होता है। सैलरी के केस में TDS काटना कैसे आसान होता है मैं आपको बताता हूँ। सपोज आप कहीं पर नौकरी कर रहे हो, आपकी salary one lakh rupees per month है, ठीक है, आपकी सैलरी कितनी है, वन लाख रुपीज पर मंथ है। तो पहले ही दिन पता चल जाएगा कि आपकी साल भर की सैलरी कितनी होगी, twelve lakh rupees per month, sorry twelve lakh rupees. तो अभी ट्वेल्व लाख रुपीज पर, ट्वेल्व लाख रुपीज पर आप टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करोगे। कैसे कैलकुलेट करोगे? ढाई लाख तक नील, उसके बाद ढाई से पांच, ढाई से पांच कितनी आएगी आपकी, साढ़े बारह हजार आएगी। उसके बाद पांच से दस कितनी आएगी, एक लाख आएगी। और उसके बाद दो लाख का तीस परसेंट, दो लाख का तीस परसेंट कितना होता है, साठ हजार होता है। दो लाख का तीस परसेंट साठ हजार हो जाता है। तो ये कितना आएगा आपका, मैं कैलकुलेटर पर कर लेता हूँ, बारह हजार पांच सौ प्लस एक लाख प्लस सिक्सटी थाउजेंड, ये आता है वन सेवेंटी टू फाइव हंड्रेड, ठीक है, वन सेवेंटी टू फाइव हंड्रेड, ठीक। क्या इस पे कोई सरचार्ज लगेगा? नहीं, इस पे कोई सरचार्ज नहीं लगेगा, ठीक है। तो वन सेवेंटी टू फाइव हंड्रेड, इस पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा क्या? यस, इस पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगेगा सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का, और आपकी जो टोटल टैक्स लाइबिलिटी है वो कितनी आएगी? One seventy two five hundred plus six thousand nine hundred, this is one seventy nine four hundred, one seventy nine four hundred. ये आपकी साल भर की टोटल टैक्स लाइबिलिटी आएगी। अब एम्प्लॉयर क्या करेगा, इसको डिवाइड कर देगा ट्वेल्व से, इसको डिवाइड कर देगा ट्वेल्व से, कितना हुआ? फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टी हुआ, फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टी हुआ, राइट। अब जब एम्प्लॉयर हर साल आपको एक लाख रुपए देगा, जब आप, सॉरी, हर महीने जब आपको एम्प्लॉयर आपकी सैलरी देगा एक लाख रुपए, तो फिर फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज काट के देगा, फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज काट के देगा, ठीक है। तो एक लाख माइनस फोर्टीन नाइन फिफ्टी, ये आया eighty five zero fifty, eighty five zero fifty, ये आपकी, ये आपकी इन हैंड सैलरी हो जाए, ठीक है, ये आपकी इन हैंड सैलरी हो जाएगी, ठीक। तो सैलरी के केस में इट्स वेरी सिंपल, एम्प्लॉयर क्या करता है, आपके पूरे साल की सैलरी एम्प्लॉयर को पता ही होती है, राइट। और सैलरी के केस में तो ये सबसे ज्यादा प्रिडिक्टेबल है। हाँ, बीच में अगर कभी आपकी सैलरी बढ़ गई तो अलग बात है, राइट, लेकिन सैलरी के केस में तो बड़ा प्रिडिक्टेबल है। सैलरी के केस में आपका हो गया और आपने साल के शुरुआत में ही टैक्स लाइबिलिटी निकाल ली। अब इसको बारह महीने से डिवाइड कर दिया, ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया, तो हर महीने की टैक्स लाइबिलिटी चौदह हजार नौ सौ पचास की आ गई। तो अब आप एक लाख रुपए जब आपको सैलरी मिला करेगी तो उसमें से चौदह हजार नौ सौ पचास रुपए कट के मिलेगी, तो आपकी इन हैंड सैलरी हो जाएगी eighty five thousand zero fifty rupees, ठीक है। आपकी इन हैंड सैलरी हो गई eighty five thousand fifty rupees. This is how TDS is deducted on salaries, ठीक। चलो, पेयर कौन होगा? Any person responsible for paying any income chargeable under the head salaries. Recipient कौन होगा? Individual employee. Time of deduction क्या होगा? At the time of payment, except in case of TDS on perquisite of ESOP provided by eligible startup. तो उसका तो हम लोगों ने देख ही लिया अभी। रेट ऑफ TDS क्या होगा? Average rate of income tax computed on the basis of rates in force. तो यही मैंने आपको बताया कि TDS इसमें सैलरीज के केस में TDS किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है। तो average income tax, average rate of income tax कैसे आया, देखो मैं आपको बता देता हूँ ये भी। तो वन सेवेंटी नाइन फोर हंड्रेड आपका टोटल टैक्स है और आपकी टोटल सैलरी कितनी है, बारह लाख है। तो अब आप इसमें एवरेज रेट ऑफ टैक्स कैसे निकालोगे, one seventy nine four fifty divided by बारह लाख डिवाइडेड बाय बारह लाख इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो ये आएगा one seventy nine four fifty divided by बारह लाख इंटू हंड्रेड, ये आता है fourteen point nine five percent. This is fourteen point nine five percent. तो अब आप देखो कि हर महीने जो आपकी एक लाख रुपए की सैलरी है इसका फोर्टीन पॉइंट नाइन फाइव परसेंट कितना आता है, यही तो आएगा चौदह हजार नौ सौ पचास।
यही आएगा चौदह हजार नौ सौ पचास। तो यही मैंने किया कि आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी है इसको डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर दो, हर महीने आपको इतना इतना काटना है। और इसमें एवरेज रेट ऑफ टैक्स से भी यही आया, एवरेज रेट ऑफ टैक्स निकाला 14.95% आया, तो हर महीने जो भी आपकी सैलरी होगी उस पर 14.95% के रेट से टैक्सेबिलिटी होगी। अगर आपका पैन मेंशन नहीं है तो, अगर आपने अपने एम्प्लॉयर को पैन नहीं दिया है तो 14.95 या 20% which ever is higher, तो फिर 20% के रेट से TDS कटने लग जाएगा। ठीक है, I hope आपको बात समझ में आ रही है। तो 14.95 नहीं, फिर 20% के रेट से टैक्स TDS आपका कटने लग जाएगा। अच्छा सुनो, आपकी सैलरी सपोज 12 लाख नहीं होती, आपकी सैलरी साल की सैलरी आपकी सपोज 50 लाख रुपए की होती या मे बी 60 लाख रुपीस की होती, आपकी सैलरी साल भर की सपोज 60 लाख रुपीस की होती, तो तब क्या होता, 60 लाख पर आप अगर TDS कैलकुलेट करो, अ, मतलब 60 लाख पर आप टैक्स कैलकुलेट करो तो पहले 2.5 लाख तक नील, उसके बाद 12,500 और उसके बाद 1 लाख और उसके बाद कितना 60 लाख बोला ना, तो 50 लाख का 30% कितना आता है, 1.5 लाख रुपए आता है। 50 लाख का 30%, 50 लाख का 30% 15 लाख रुपए आता है, 15 लाख, 15 लाख रुपए ये आ गया। फिर इसमें आया आपका 16 12 500। अब इसमें सरचार्ज लगेगा, ठीक है, 10% का सरचार्ज लगेगा क्योंकि 60 लाख की आपकी टोटल इनकम है। टोटल इनकम आपकी अगर 60 लाख है तो फिर 50 लाख से ऊपर हो गई, 50 लाख से ऊपर हो गई तो सरचार्ज लगेगा, 10% का सरचार्ज लगेगा। तो यहाँ पर 161250 ये आपका सरचार्ज लगा, ठीक। तो कितना हुआ 16 12 500 प्लस 161250 या है 1773 750, 17, अरे क्या हो गया भाई, 17 73, अजीब सा चलने लग गया ना ये, क्या हो गया आपको, ब्लरी ब्लरी सा आने लग गया, क्यों, अभी सही हो गया, ठीक। 1773, 1773 कितना था, 1773 750, ठीक है, 1773 750 आ गया। अब इस पे हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगाओगे 0.04, 70,950, 70,950, तो आपकी टोटल टैक्स लाइबिलिटी कितनी आएगी, 1773 750, दिस इज 1844 700, 1844 700, ठीक है, 1844 700। अब आपका एवरेज रेट ऑफ टैक्स क्या आएगा, 1844 700 डिवाइडेड बाय 60 लैक्स इंटू 100, तो कितना आता है, डिवाइडेड बाय 60 लैक्स इंटू 100, ये क्या आया, 30.745% आया।
30.745% ये निकल कर आया, ठीक है। तो अब अगर आपने पैन नहीं फर्निश किया है तो 20% के रेट से TDS नहीं कटेगा, तो फिर इसी रेट से TDS कटेगा, ठीक है। इस वाले केस में आपका जो एवरेज रेट आया था वो 14.95% आया था, तो अगर आपने पैन नहीं फर्निश किया होगा तो 20% के रेट से कटेगा। इस वाले केस में आपका एवरेज रेट ही 30.745% आया, तो अब अगर यहाँ पर आपने टी-, वो, म, पैन फर्निश नहीं किया है तो इसी रेट से TDS कटेगा, 20 से नहीं कटेगा, ठीक है। तो 20 और the rate prescribed whichever is higher. तो यहाँ पर रेट प्रिस्क्राइब्ड क्या है, यहाँ पर the rate prescribed is average rate of income tax, ठीक। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है, थ्रेशोल्ड लिमिट है बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट वही आपकी, क्योंकि जो भी आपका ये होता है, जो भी आपकी इनकम, अ, जितना भी TDS डिडक्ट करना है वो जब कैलकुलेट किया जाता है तो ये तो पूरा का पूरा बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट के हिसाब से तो टैक्स कैलकुलेट किया जाता है ना। ये देखो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट तक नील, ठीक है। चलो next 192A premature withdrawal from employees provident fund. तो सैलरीज वाला चैप्टर हम लोग कर चुके हैं और सैलरीज वाले चैप्टर में हम लोगों ने देखा कि कितने सारे एम्प्लॉई प्रोविडेंट फंड होते हैं, तीन होते हैं। एक तो, अ, स्टैट्यूटरी फंड होता है, एक आपका रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड होता है, एक आपका अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड होता है और उसके बाद आपका पब्लिक प्रोविडेंट फंड होता है। तो ये जो तीन फंड्स होते हैं, स्टैट्यूटरी, रिकॉग्नाइज्ड और अनरिकॉग्नाइज्ड, ये एम्प्लॉईज के लिए होते हैं, इसलिए इनको एम्प्लॉईज प्रोविडेंट फंड बोला जाता है। <clears throat> तो अगर आपने एम्प्लॉईज प्रोविडेंट फंड में सपोज 5 साल का आपका लॉक इन है, राइट, 5 साल के अंदर अंदर अगर आपने पैसा उसको विथड्रॉ किया तो फिर उस पर आपका TDS कटेगा। कौन TDS काटेगा? जिसके हाथ में भी वो प्रोविडेंट फंड बना हुआ था, राइट। प्रोविडेंट फंड का कोई तो ट्रस्टी होगा, कोई तो ऑथराइज्ड पर्सन होगा, तो वो आपका TDS काट लेगा। तो देखो पेयर कौन होता है? ट्रस्टीज ऑफ ईपीएफ स्कीम और any authorised person under the scheme. Payer का मतलब जो पैसा आपको दे रहा है। मैं एक एम्प्लॉई हूं, मैंने पैसा अपने पीपी, अ, ये, अ, प्रोविडेंट फंड में डाल रखा है। अब इस प्रोविडेंट फंड से अगर मैं पैसा निकाल रहा हूं तो the payer is who? The payer is the provident fund. अब प्रोविडेंट फंड तो आर्टिफिशियल पर्सन है, राइट। तो प्रोविडेंट फंड का कोई तो ऑथराइज्ड पर्सन होगा, that is the person paying me the amount, ठीक है। तो वही बंदा TDS काटेगा। रेसिपिएंट इंडिविजुअल, मैं employee. Time of deduction at the time of payment, तो जब मैं, अ, पैसा लूंगा तब कटेगा। Rate of TDS 10%. In case of failure to furnish PAN, TDS is, um, TDS is at maximum marginal rate. Maximum marginal rate क्या होता है? Maximum marginal rate होता है कि जो आपका सबसे highest rate लगेगा, not 20%. Maximum marginal rate is the highest percent, ठीक है, मतलब 30% plus 37% surcharge plus 4% education cess, ठीक है, 30% of tax plus 37% of surcharge plus 4% of education cess, that is the maximum marginal rate. कुछ 44 पॉइंट समथिंग समथिंग आता है, मैं आप लोगों को कैलकुलेट करके बता दूंगा अभी आगे वाली क्लासेस में, अभी नहीं, ठीक है, अभी जरूरत नहीं है, ठीक। तो देखो मैक्सिमम मार्जिनल रेट ये हो गया। अच्छा अब क्या हुआ, थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है? For deduction of tax at source, payment और aggregate of payment should be greater than equal to fifty thousand rupees. मतलब अगर मैंने अपने प्रोविडेंट फंड में से पचास हजार रुपए या उससे कम निकाला, ठीक है, सॉरी पचास हजार रुपए से कम निकाला, पचास हजार रुपए निकाला तब भी दस परसेंट का TDS कटेगा, तब भी दस परसेंट का TDS कटेगा। अगर मैंने अपने प्रोविडेंट फंड में से पचास हजार से कम निकाला, प्री मैच्योर विथड्रॉ किया, तो फिर TDS मेरा नहीं कटेगा। पचास हजार से ज्यादा निकाला तो फिर TDS कट जाएगा, ठीक है। सेक्शन 193 आता है इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज, ठीक। अगर मेरे को सिक्योरिटीज वगैरह पर इंटरेस्ट मिल रहा है, अगर मेरे को सिक्योरिटीज वगैरह पे इंटरेस्ट मिल रहा है तो फिर उस पर TDS कट के मुझे इंटरेस्ट मिलेगा। तो देखो पेयर कौन हुआ? Any person responsible for paying any income by way of interest on securities. Recipient कौन हुआ? कोई भी resident. Time of deduction at the time of credit of such income to the account of the payee और at the time of payment whichever is earlier. तो इसको एक लाइन में बोलते हैं पेमेंट और क्रेडिट which ever is earlier, ठीक है, पेमेंट और credit whichever is earlier, right. तो क्रेडिट का मतलब क्या हो गया? क्रेडिट का मतलब ये हुआ कि जब आप ड्यू करते हो, जब आप ड्यू करते हो, जैसे आपने किया, सपोज मैंने कहीं पर किसी कंपनी में, किसी कंपनी के कोई डिबेंचर्स ले रखे हैं, ठीक है, मैंने किसी कंपनी के कोई डिबेंचर्स ले रखे हैं, तो अब वो सिक्योरिटी हो गई ना एक तरह से। सिक्योरिटी का मतलब क्या होता है? शेयर्स, डिबेंचर्स वगैरह, ये सब चीजें होती हैं। तो इंटरेस्ट मिल रहा है मेरे को डिबेंचर्स पर, मेरे को इंटरेस्ट मिल रहा है डिबेंचर्स पर। अब कम, कंपनी जो है वो क्या एंट्री करेगी? कंपनी जब एंट्री करेगी तो वो क्या एंट्री करेगी? कंपनी करेगी interest on debentures account debit to debenture holder account, ठीक है। तो यहां पर कंपनी ने डिबेंचर होल्डर को क्रेडिट किया। कौन है डिबेंचर होल्डर? मैं ही तो हूं डिबेंचर होल्डर, ठीक है। डिबेंचर होल्डर कौन है? डिबेंचर होल्डर मैं हूं। तो कंपनी ने यहां पर मुझे क्रेडिट कर दिया, राइट। तो या तो क्रेडिट किया तब TDS कटेगा, ठीक है, तो तब TDS कटेगा, तो यहीं पर हो जाएगा टू TDS. कंपनी के लिए तो TDS जो है वो लायबिलिटी है, बिकॉज कंपनी मेरे से TDS काट के सरकार को जमा करेगी। तो कंपनी के लिए TDS, जो कंपनी TDS मेरा काट रही है उस कंपनी के लिए TDS तो लायबिलिटी है, तो टू TDS, ठीक है। तो या तो इस समय TDS काट लो, या अगर मान लो पेमेंट पहले कर दिया, अगर मान लो पेमेंट पहले कर दिया तो उस समय TDS काट लो। तो या तो पेमेंट करते समय या तो एंट्री में क्रेडिट करते समय, विच एवर इज अर्लियर, आपको TDS काटना होगा। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है? थ्रेशोल्ड लिमिट मतलब, थ्रेशोल्ड लिमिट मतलब इस लिमिट तक, इसके ऊपर अगर आपने पैसा दिया तभी आपको TDS काटने की जरूरत है, अदरवाइज आपको TDS काटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है? Ten thousand rupees in a financial year in case of interest on eight percent savings taxable bond two thousand three या seven point seven percent savings taxable bonds two thousand eighteen, five thousand dollars, uh, five thousand rupees in a financial year in uh, case of interest on debentures issued by a company in which the public are substantially interested, paid or credited to a resident individual or an HUF by an account paycheck, no threshold specified in any other case. तो बड़ा सिंपल सा हो गया थ्रेशोल्ड वाला केस।
थ्रेशोल्ड वाला केस बड़ा सिंपल है कि अगर आपके पास ये वाले बॉन्ड्स हैं, अगर आपके पास, अब देख लो ये छोटी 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 चीजें हैं, ये सारी आपको याद रखनी पड़ेंगी, इसलिए मैं छोटी छोटी क्लासेस लूंगा TDS की, बड़ी बड़ी क्लासेस नहीं लूंगा, ठीक है। तो देखो क्या हुआ, अगर आपको 8% सेविंग्स टैक्सेबल बॉन्ड्स पे या 7.75% सेविंग्स टैक्सेबल बॉन्ड्स पर इंटरेस्ट मिल रहा है तो वो आपका 10,000 से ऊपर अगर फाइनेंशियल ईयर में, एक फाइनेंशियल ईयर में 10,000 से ऊपर अगर आपको इंटरेस्ट मिला तो फिर 10% के रेट से आपका TDS काटा जाएगा, अदरवाइज नहीं। और डिबेंचर्स के केस में अगर आपको 5,000 से ज्यादा का वो इंटरेस्ट मिलता है तो फिर 10% के रेट से TDS काटा जाएगा। और अगर आपको याद हो तो ये हम लोग ऑलरेडी आईएफओएस में पढ़ चुके हैं और इससे रिलेटेड चीजें हम लोग already computation of total income and tax payable वाले चैप्टर में सॉल्व कर चुके हैं, जहां पर पी एंड एल में क्रेडिटेड होता था by income, by interest on debentures, हम उसको पीजीबीपी में एड बैक करते थे, जिस वैल्यू पर प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिटेड होता था उसी वैल्यू पर एड बैक करते थे और फिर आईएफओएस में उसको ग्रॉस वैल्यू पर हम इंक्लूड करते थे और फिर टैक्स लाइबिलिटी निकालते समय उसका TDS जो भी कटा हुआ होता था उसका हम लोग क्रेडिट ले लेते थे, ठीक है। तो now the entire picture must be getting painted in your head, ठीक है। तो देखो डिबेंचर्स पे अगर 5000 से ऊपर का आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा तो फिर 10% TDS काट के दिया जाएगा, <clears throat> ठीक। नेक्स्ट सेक्शन आता है 194 का डिविडेंड्स। ये भी हम आईएफओएस वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि अगर कोई इंडियन कंपनी आपको 5000 से ज्यादा रुपए का डिविडेंड देगी तो फिर उस पर 10% का TDS काटेगी, ठीक है। तो पेयर कौन हुआ? The principal officer of a domestic company. Recipient कौन हुआ? Resident share holder. Time of deduction क्या हुआ? Before making any payment by any mode in respect of any dividend और before making any distribution of payment of dividend. बात खत्म हुई है, सिंपल पेमेंट और credit whichever is earlier. Rate of TDS is 10%। Threshold limit क्या है? 5000 रुपए in a financial year in case of dividend paid और credited to any individual share holder by any mode other than cash, no threshold in other cases. Simple, ठीक है। तो अभी तक हम लोग क्या क्या पढ़ चुके हैं? अभी तक हम लोगों ने चार सेक्शंस पढ़े। एक तो हम लोगों ने सैलरी पढ़ा, सैलरी में at the time of payment होता है आपका, और at the time of payment में कैसे आएगा? एवरेज रेट से आएगा। उसके बाद हम लोगों ने प्री मेच्योर विथड्रॉल पढ़ा, इसमें हम लोगों ने थ्रेशोल्ड पढ़ा कि 50,000 तक का विथड्रॉल आप कर सकते हो, पचास हजार, पचास हजार तक आप, मतलब 50,000 या उससे ऊपर अगर आपने विथड्रॉ किया तो TDS कटेगा 10% के रेट से, ठीक। फिर इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज के बारे में बात की कि 10% का TDS कटेगा अगर आपके ये टैक्सेबल बॉन्ड्स वगैरह हैं तो फिर 10,000 से ऊपर के इंटरेस्ट पर, और अगर डिबेंचर्स हैं तो 5,000 के ऊपर के, 5,000 से ऊपर के इंटरेस्ट पर। फिर हमने डिविडेंड्स के बारे में बात की कि 5,000 से ऊपर के डिविडेंड्स पर 10% का TDS कटेगा। तो अभी तक सिर्फ एक सैलरीज ऐसा था जिसमें एवरेज रेट ऑफ टैक्स से TDS कट रहा था। बाकी जो तीन सेक्शंस पढ़े हमने, premature withdrawal from provident fund, interest on securities और डिविडेंड्स, इन तीनों में ही 10-10% का TDS का रेट चलता हुआ आ रहा है। नेक्स्ट सेक्शन आते हैं interest other than interest on securities. हम लोगों ने यहां पर तो पढ़ा सेक्शन 193 में पढ़ा इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज। अगर इंटरेस्ट सिक्योरिटीज के अलावा कहीं से भी मिलता है तो फिर क्या उस पर भी TDS कटेगा? उस पर भी 10% के रेट से TDS कटेगा, ठीक है। अब आओ देखो पेयर कौन होगा।
पेयर होगा any person responsible for paying interest other than interest on securities, ठीक है, या और दूसरा पेयर कौन हो सकता है, एन इंडिविजुअल और HUF whose total sales या ग्रॉस रिसीट्स या टर्नओवर फ्रॉम बिजनेस और profession exceeded 1 crore rupees in case of business और 50 lakh rupees in case of profession during the immediately preceding financial year. मतलब हम फाइनेंशियल ईयर 22-23 के बारे में बात कर रहे हैं। अगर कोई भी इंडिविजुअल, किसी इंडिविजुअल ने 22-23 में, किसी इंडिविजुअल ने 22-23 में कोई इंटरेस्ट पे किया तो उस पर TDS काटेगा क्या? तभी TDS काटेगा अगर 21-22 में, 21-22 में उसकी टर्नओवर बिजनेस से 1 करोड़ से ऊपर थी या प्रोफेशन से 50 लाख के ऊपर थी, ठीक है। 21-22 में उसकी इनकम, अगर वो बंदा बिजनेस कर रहा है तो 1 करोड़ से ऊपर का बिजनेस था क्या, 1 करोड़ से ऊपर का टर्नओवर था क्या? हाँ, तो ठीक है, 22-23 में अगर आप किसी को इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो TDS काटो। अगर 21-22 में आप प्रोफेशन कर रहे हो और प्रोफेशन से आपकी रिसीट्स 50 लाख से ऊपर थी, क्या थी? हाँ, तो 22-23 में जो भी आप इंटरेस्ट पे करोगे उस पर आप TDS काट लो। रेसिपिएंट कौन हो सकता है? कोई भी resident. Time of deduction is at the time of credit of such income और payment whichever is earlier. Rate of TDS is 10%। Threshold, threshold क्या है? थ्रेशोल्ड लिमिट है 40,000 rupees in a financial year in case interest is credited or paid by a banking company, cooperative society engaged in banking business and a post office on any deposit or uh, under a notified scheme. In all the above cases, if payee is a resident senior citizen, tax deduction limit is greater than 50,000 और in other cases में 5,000 rupees से ज्यादा का आपका हो जाता है। मैं आपको इसका मतलब समझा देता हूं। पहली बात तो इंटरेस्ट अदर देन सिक्योरिटीज का मतलब हो गया कि मैंने बैंक अकाउंट में पैसा अपना जमा कर रखा है और उस बैंक अकाउंट से मेरे को इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है। तो अदर देन सिक्योरिटी है, बैंक में मेरे कोई डिबेंचर्स नहीं है, बैंक में मेरे कोई शेयर्स नहीं है, बैंक में बस मैंने अपना पैसा जमा, जमा करके रखा हुआ है और मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है। बैंक वाली बात तो हो गई sir. How about this individual, what about this individual? ये इंडिविजुअल वगैरह कैसे आपको इंटरेस्ट पे कर सकते हैं? बिल्कुल पे कर सकते हैं। आप मेरे पास एक लोन लेने आए, ठीक है, मैंने कहा बैंक से जाके लोन ले लो, तो आपने कहा कि नहीं नहीं सर, बैंक तो बहुत ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं और बैंक में बहुत सारे झमेले भी हैं, आप तो मेरे भैया हो और आप तो ट्रस्ट भी करते हो और आप उतने ज्यादा डॉक्यूमेंट्स मांगोगे नहीं, आप ही मेरे को लोन दे दो। मैंने कहा कितने का लोन चाहिए? आपने मुझसे ऐसे पचास हजार रुपए का लोन ले लिया। अब आपने मुझसे पचास हजार रुपए का लोन लिया तो मैं आपसे इंटरेस्ट चार्ज करूंगा। आपने कहा भैया आप इंटरेस्ट चार्ज करोगे? मैंने कहा चल ठीक है, माफ कर दिया, मत मत दे इंटरेस्ट, बस ऐसे पचास हजार रुपए वापस दे दियो, या नहीं मानो तो वो भी मत दे, लेकिन आपका जमीर जागा। आपने कहा कि नहीं नहीं सर, मैं तो आपको टैक्स भी, मैं आपको इंटरेस्ट दूंगा। मैंने कहा चलो ठीक है, आप इंटरेस्ट दोगे तो आप इंटरेस्ट दे दो। तो अब आपने पूछा कि क्या रेट रहे इनका इंटरेस्ट का, तो मैंने कहा चलो बारह परसेंट इंटरेस्ट। <clears throat> मैंने कहा बारह परसेंट इंटरेस्ट। तो आप मेरे पास, मैं इंडिविजुअल हूं, आप मेरे पास आकर लोन लेकर गए हो और मैं आपसे इंटरेस्ट चार्ज कर रहा हूं, ठीक है, मैं आपसे इंटरेस्ट चार्ज कर रहा हूं। अब इंटरेस्ट पे कौन कर रहा है? आप पे कर रहे हो ना, इंटरेस्ट पे कौन कर रहा है? आप पे कर रहे हो। तो अगर आपका प्रीवियस ईयर 21-22 में बिजनेस था और उससे 1 करोड़ की, अ, ज्यादा की सेल्स थी, या प्रोफेशन था 50 लाख की ज्यादा की सेल्स थी, अ, 50 लाख से ज्यादा की आपकी ग्रॉस रिसीट्स थी, तो जब आप मुझे इंटरेस्ट पे करोगे then you will deduct TDS, तो आप TDS काटोगे, राइट। तो बैंक्स के केस में कैसे TDS करता है? जब बैंक आपको इंटरेस्ट वगैरह पे करता है, और बाकी इंडिविजुअल्स कैसे TDS करते हैं वो भी आपको समझ में आ चुका है। बैंक्स के केस में अगर चालीस हजार रुपए से ज्यादा का इंटरेस्ट मिलता है आपको, तभी बैंक को TDS काटना होता है। लेकिन अगर बैंक ये इंटरेस्ट किसी सीनियर सिटीजन को देता है तो थ्रेशोल्ड लिमिट हो जाती है पचास हजार की। बाकी कोई भी केस में पांच हजार की थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, मतलब पांच हजार से ज्यादा का इंटरेस्ट अगर पे कर रहे हो तो TDS काटो, नहीं तो TDS काटने की कोई जरूरत नहीं। आइए सवाल करते हैं तो थोड़ी सी और क्लैरिटी आएगी इसमें। तो देखो, examine the TDS implications under section 194A in the cases mentioned here under. तो on 1st October 2022, Mr. Harish made a 6-month fixed deposit of 10 lakh rupees at 9% per annum with ABC Cooperative Bank. Fixed deposit matures on 31st March 2023. ठीक है, अब देखो 1st October 2022 को 10 लाख रुपए की फिक्स्ड डिपॉजिट डाली, तो 10 लाख रुपए की फिक्स्ड डिपॉजिट 9% का इंटरेस्ट, तो 10 लाख रुपए इंटू 0.09 इंटू कितने, फर्स्ट अक्टूबर को है ना, तो 6 महीने का, तो six by twelve, forty five thousand rupees का इंटरेस्ट पे करेगा ये बैंक जो है, 45,000 रुपीज का इंटरेस्ट पे करेगा। 45,000 is greater than 40,000, क्या TDS काटना होगा? हाँ, किस रेट से? 10% से। ABC Cooperative Bank has to deduct tax at source at 10% on the interest of 45,000 rupees under section 194A. The tax deductible at source under section 194A from such interest is therefore 4,500 rupees. Simple. Next. Next point इसमें क्या है? <clears throat> Next point है, on 1st June 2022, Mr. Ganesh made 3 9 months fixed deposit of 3 lakh rupees each, carrying interest at 9% per annum with Dwarka branch, Janakpuri branch and Rohini branch of XYZ, a bank which has adopted core banking system. CBS मतलब core banking system, uh, core banking system या centralized banking system इसको बोल सकते हैं। तो बेसिकली, uh, एक सॉफ्टवेयर होता है उसको बोलते हैं फिनाकल, मतलब पहले फिनाकल होता था, अब अगर कुछ और होता तो I am not sure, मैं अपनी आर्टिकलशिप के टाइम पर बता रहा हूँ। तो यूजुअली सभी बैंक्स वो फिनाकल सॉफ्टवेयर यूज करते थे, जिसमें क्या होता था कि एक ब्रांच है, जैसे icai की बहुत सारी ब्रांचेस हैं, बट स्टिल मैं किसी भी ब्रांच में अगर जाऊंगा तो वहां पर मुझे अपनी अकाउंट डिटेल्स मिल जाएंगी, वहां पर मैं अपनी पासबुक अपडेट करवा सकता हूं, वहां से मैं अपना कैश विथड्रॉ भी कर सकता हूं। तो every branch of ICICI bank knows about my account, every branch of ICICI bank knows कि मैंने कब कहां से पैसा निकाला। जैसे ही मैंने वहां से पैसा निकाला वो ऑटोमेटिकली मेन ब्रांच में भी, जो ऑटोमेटिकली मेन ऑफिस है वहां पर भी अपडेशन हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं सेंट्रलाइज्ड बैंकिंग सिस्टम या कोर बैंकिंग सिस्टम। ठीक है, तो अब देखो यहां पर क्या हो गया, राइट, देखो तो the fixed deposits mature on 28 March, 28 फरवरी 2023, ठीक है। आओ देखते हैं कि कितना इंटरेस्ट बना। तो नौ नौ लाख नहीं, तीन फिक्स्ड डिपॉजिट्स किए हैं, तीन तीन लाख रुपए की ईच, नाइन मंथ्स की, ठीक है, नाइन मंथ्स की डिपॉजिट की है, नाइन मंथ्स की की है, तो तीन लाख पर, तीन लाख पर इंटरेस्ट क्या है फिक्स्ड डिपॉजिट का नाइन परसेंट है, zero point zero nine into nine by twelve, ठीक है। और ये तो एक एफडी से आएगा, तो ऐसी टोटल तीन एफडीज की हैं तो ये हो जाएगा। तो टोटल कितना इंटरेस्ट आया कैलकुलेट करते हैं। टोटल इंटरेस्ट आएगा तीन लाख रुपए into zero point zero nine into nine by twelve into three, ये आया sixty thousand seven hundred and fifty, ये आया sixty thousand seven hundred and fifty. तो टोटल कितना हो गया, टोटल कितना हो गया, चालीस हजार से ऊपर हो गया, तो फिर TDS काटा जाएगा। किस रेट से, दस परसेंट के रेट से TDS काटा जाएगा, तो six thousand seventy five rupees का TDS कट जाएगा, क्योंकि टोटल sixty thousand seven hundred and fifty है। अच्छा, अगर आप सिर्फ एक एफडी का इंटरेस्ट कैलकुलेट करो तो कितना आता है, ये आता है तीन lakh into zero point zero nine into nine by twelve, तो this comes to twenty thousand two hundred and fifty. तो हो सकता है आपके दिमाग में एक डाउट आए कि सर अगर हम इंडिविजुअल ब्रांच को देखें कि द्वारका ब्रांच ने तो चालीस हजार से कम का पेमेंट किया है, ठीक है, जनकपुरी ब्रांच ने चालीस हजार से कम का पेमेंट किया है, रोहिणी ब्रांच ने भी चालीस हजार से कम का पेमेंट किया है, बैंक एक ही है, तो हम इंडिविजुअल ब्रांच वाइज नहीं देखेंगे क्या? तो द आंसर इज नो। ये कुछ साल पहले तक इंडिविजुअल ब्रांच वाइज देखा जाता था, तो इसके लिए लोग अपना इस, इसी तरह से करते थे, एक ही ब्रांच, एक ही बैंक की मल्टीपल ब्रांचेस में कई सारी एफडीज खुलवा लेते थे, जिससे इंडिविजुअल ब्रांचेस से आपको इंटरेस्ट चालीस हजार से कम का मिलता था और फिर TDS नहीं कटता था, राइट। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए अभी लॉ ने बोल दिया है कि भाई एक्स वाई जेड बैंक अगर सेम बैंक है तो फिर आप मल्टीपल ब्रांचेस में भी अगर खुलवाते हो, लेकिन वो कंसोलिडेटेड तरीके से ही देखा जाएगा, और एग्रीगेट अमाउंट अगर चालीस हजार से ऊपर है, अगर एग्रीगेट अमाउंट चालीस हजार से ऊपर है तो फिर TDS काटा जाएगा। तो इस वाले केस में भी TDS कटेगा। X Y Z, X Y Z bank has to deduct tax at source at ten percent under section one ninety four A since the aggregate interest on fixed deposit with three branches of the bank is sixty thousand seven hundred and fifty, which exceeds the threshold limit of forty thousand. Since X Y Z has adopted core banking system. अच्छा हाँ, यहाँ पर यह भी एक कंडीशन है कि कोर बैंकिंग सिस्टम होना चाहिए, ठीक है, एक ऐसा बैंक जिसके पास कोर बैंकिंग सिस्टम है, क्योंकि ये भी हो सकता है ना सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी वाली ब्रांच से कितना इंटरेस्ट दिया गया है, तो कोर बैंकिंग सिस्टम है ना तुम्हारे पास, अगर कोर बैंकिंग सिस्टम है तुम्हारे पास तो तुम्हें पता है कि तुम्हारे ही बैंक की कौन सी ब्रांच ने किस पर्सन को कितना इंटरेस्ट दिया है, ठीक है, तो तुम्हारे पास पता चल जाएगा तुम्हें कि तुम्हारे बैंक से ओवरऑल कितना इंटरेस्ट जा रहा है, और अगर चालीस हजार से ऊपर का इंटरेस्ट जा रहा है तो फिर TDS तुम काटोगे, राइट। हाँ, लेकिन अगर कोई bank core banking system follow नहीं कर रहा है तो उस पर ब्रांच वाइज की लिमिट देखी जाएगी।
So since XYZ has adopted core banking system, the aggregate interest credited या paid by all the branches has to be considered. Since the aggregate interest of 63,750 exceeds the threshold limit of 40,000, tax has to be deducted at 10% under section एक सौ चौरानवे ए। ठीक है, आइए, अच्छा एक क्वेश्चन और बाकी है यहाँ पर। On 1st October 2022, Mr. Rajesh started a 6-month recurring deposit of 2 lakh rupees per month at 8% per annum with PQR, uh, Bank. The recurring deposit matures at 31st March 2023. Recurring deposit क्या होती है? Recurring deposit आपकी आ जाती है यहाँ पर। Uh, recurring deposit आती है 31st March 2023 को आ जाती है। Recurring, uh, ये इसकी मैच्योरिटी डेट है 31st March 2023. तो आप देखते हैं इस वाले केस में क्या होगा। रेकरिंग डिपॉजिट का मतलब क्या हुआ कि हर महीने दो-दो लाख रुपए जमा किया जाएगा और ऐसा छह महीने तक चलेगा। फर्स्ट अक्टूबर से शुरू किया ना, फर्स्ट अक्टूबर से शुरू किया तो first October, first November, first December, first January, first February, first March, ठीक। छह महीने तक ये होगा कि हर महीने के पहली तारीख को दो-दो लाख रुपए जमा किया जाएगा और थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 को ये डिपॉजिट जो है ये मैच्योर हो जाएगी, ठीक है। तो कितना इंटरेस्ट बनेगा आओ कैलकुलेट किया जाए। तो पहला आपने डिपॉजिट कब किया? पहला डिपॉजिट आपने किया फर्स्ट अक्टूबर 2022 को, राइट। तो इस पर छह महीने का इंटरेस्ट लगेगा, तो 2 लाख पर छह महीने का इंटरेस्ट लगेगा 0.08 into six by twelve is equal to M plus, ठीक है। फिर आप फर्स्ट नवंबर को जमा करोगे जिस पर पांच महीने का इंटरेस्ट लगेगा, तो 2 lakh rupees into 0.08 into five by twelve is equal to M plus, ठीक है। फिर आप फर्स्ट दिसंबर को करोगे जिस पर चार महीने का इंटरेस्ट लगेगा, तो 2 लाख रुपए into 0.08 into four by twelve is equal to M plus. फिर आप जनवरी में करोगे, फर्स्ट जनवरी को करोगे जिसमें तीन महीने का इंटरेस्ट लगेगा, तो 2 लाख रुपए into 0.08 into three by twelve is equal to M plus. फिर आप फरवरी में करोगे, दो महीने का इंटरेस्ट लगेगा, 2 लाख रुपए into 0.08 into two by twelve is equal to M plus. फिर आप मार्च में करोगे जिसमें एक महीने का इंटरेस्ट लगेगा, दो लाख रुपए, दो लाख रुपए into 0.08 into one by twelve is equal to M plus. MRC जब आप करोगे, एमआरसी कहाँ गया मेरे कैलकुलेटर, ये रहा एमआरसी। हाँ, एमआरसी जब आपने किया, एमआर और एमसी अलग अलग, मैं भूल गया इस वाले में, आईपैड में काफी टाइम बाद पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है। एमआरसी जब आप करोगे तो एमआर जब आप करोगे तो अट्ठाईस हजार रुपए का आपका इंटरेस्ट आएगा, राइट। तो इस रेकरिंग डिपॉजिट से साल भर में अट्ठाईस हजार रुपए का इंटरेस्ट मिल रहा है, तो चालीस हजार से कम है, तो इसलिए आपका कोई TDS काटने की लाइबिलिटी नहीं आएगी। तो no TDS has to be deducted under section एक सौ चौरानवे A by PQR bank on the interest of अट्ठाईस हजार रुपए falling due on recurring deposit on 31st March 2023 to Mr. Rajesh, since such interest does not exceed the threshold limit of 40,000 rupees. ठीक है, उसके बाद आपके पास आते हैं सेक्शन 194 बी और section 194 BB, winning from lotteries, crossword puzzles and horse races. तो देखो सेक्शन 194 बी क्या है, नेचर ऑफ पेमेंट क्या है, winnings from any lottery, crossword puzzle और कार्ड गेम और other game of any sort, right. तो यहाँ पर 30% का फ्लैट टैक्स लगता है ना आपको, आईएफओएस में हम लोगों ने पढ़ा था ये सारी चीजें, तो उसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि 30% का टैक्स लगता है, और क्योंकि ये आपकी कैजुअल इनकम हो जाती है तो कैजुअल इनकम पर 30% का टैक्स लगता है, पहली बात तो ये पढ़ा था। दूसरी बात ये भी पढ़ा था कि 30% का ये पूरा का पूरा TDS काट, काट लिया जाता है, पूरा TDS काट लिया जाता है, ठीक है। तो nature of payment is winnings from any lottery, crossword puzzle, card game और other game of any sort. Payer कौन है? The person responsible for paying income of any, from any such winnings, जो भी कंपनी लॉटरी करवाती है वो। रेसिपिएंट कौन होगा? Any person. Time of deduction at the time of payment, rate of TDS 30%, threshold limit greater than 10,000 rupees. अगर 10,000 से कम की लॉटरी निकली है तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर 194 बी भी आता है, winning from horse race, race वाला, ठीक है, जो सैफ अली खान ने रेस में किया था। तो घोड़े की रेस से अगर आपको कुछ भी पैसा मिलता है तो उस पर आपका टैक्स कटता है 194 बीबी पे, मतलब बाकी सारी चीजें एग्जैक्टली सेम है, TDS का रेट और थ्रेशोल्ड लिमिट भी एग्जैक्टली सेम है, ठीक है। 194 सी आता है payment to contractors and sub contractors. तो payment to contractors and sub contractors ये आता है आपका सेक्शन 194 सी में। <clears throat> मैंने सपोज मुझे मकान बनवाना है, ठीक है, मुझे मकान बनवाना है और मैंने मकान बनवाने के लिए कॉन्ट्रैक्टर हायर किया। अब उस कॉन्ट्रैक्टर को जब मैं पेमेंट करूंगा, उस कॉन्ट्रैक्टर को जब मैं पेमेंट करूंगा तो फिर पेमेंट करते समय मुझे उसका TDS काटना होगा, ठीक। तो नेचर ऑफ पेमेंट क्या हो गया? Payment to contractors. Payer कौन हुआ? पेयर हुआ ये, पेयर हुआ सेंट्रल या state government, local authority, central state provincial corporation, company, firm, trust, registered society, cooperative society, university established under central state provincial act, declared university under UGC act, government of foreign state और फॉरेन एंटरप्राइज। इतने तो हुए, मतलब यहां पर सारे के सारे इंडिविजुअल्स को काउंट नहीं किया गया। अगर आप इंडिविजुअल या एचयूएफ हो, अगर आप इंडिविजुअल या एचयूएफ हो और आप कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट कर रहे हो तो आपको TDS तभी काटना है अगर पिछले साल यानी 21-22 में बिजनेस से आपका जो टर्नओवर था वो 1 करोड़ को क्रॉस किया या प्रोफेशन से आपकी जो रिसीट्स थी वो 50 लाख क्रॉस की, ठीक है। Recipient any resident contractor for carrying out any work including supply of labour, तो कोई भी कॉन्ट्रैक्टर आपका हो सकता है recipient. Time of deduction at the time of credit और payment whichever is earlier, right. TDS का रेट होगा 1% of the sum paid और credited if the payee is an individual और एचयूएफ। तो अगर पेई, पेई मतलब जो भी आपका कॉन्ट्रैक्टर है, जिससे भी आपने मकान बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दिया है, जिसको भी आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया है, अगर वो एक इंडिविजुअल या एचयूएफ है तो उस पर 1% के रेट से TDS कटेगा, और अगर वो कोई और है तो 2% के रेट से TDS कटेगा। तो जैसे डीएलएफ बिल्डर्स, अब डीएलएफ बिल्डर्स एक इंडिविजुअल नहीं है, DLF builders is a company. तो अगर मैंने डीएलएफ बिल्डर्स से कहा कि मेरे लिए इस टाइप की एक बिल्डिंग बनाओ और मैं उसको पेमेंट कर रहा हूं, तो फिर मैं 2% के रेट से TDS काटूंगा, ठीक है, क्योंकि DLF builders is neither an individual nor an HUF. लेकिन अगर सपोज आप में से ही कोई कल को मेरे पास आता है कि सर मैं सीए बन गया, मैं कंस्ट्रक्शन बिजनेस में हूं, तो आप मेरे को बताइए अगर कुछ भी कंस्ट्रक्शन करवाना हो मैं करवाऊंगा। मैंने कहा ठीक है, तो आप इंडिविजुअल हो, आपको जब मैं पैसा दूंगा तो फिर मैं एक ही परसेंट के रेट से TDS काटूंगा। Threshold limit for deduction of tax at source क्या है? Single sum credited or paid greater than 30,000 rupees और aggregate of sums credited or paid to a contractor during the financial year greater than 1 lakh rupees. इसका सिंपल मतलब क्या हो गया कि अगर आपने कोई एक छोटा मोटा काम करवाया किसी एक कॉन्ट्रैक्टर से और आप उसको 30,000 से कम का पेमेंट दे रहे हो तो आपको TDS काटने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन आपको सपोज उसका काम बहुत ज्यादा अच्छा लग गया और फिर आपने हर दो महीने पर उसको कॉल करना शुरू कर दिया, तो जैसे ही पेमेंट आपका टोटल पेमेंट आपका 1 लाख से ज्यादा होगा, आप जो भी होगा, जो भी आपका टोटल पेमेंट आपने 1 लाख से ज्यादा का किया उस पर पूरा का पूरा आप TDS काटोगे। इससे रिलेटेड क्वेश्चन है मेरे ख्याल से, हाँ क्वेश्चन है तो फिर अभी और कायदे से समझ में आएगा ये, ठीक है। तो जब तक 30,000, अगर इंडिविजुअल पेमेंट्स आपके 30,000 से कम है तो फिर आपको TDS काटने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर टोटल पेमेंट किसी एक पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्टर का 1 लाख से ऊपर हो जाता है तब आपको TDS काटने की जरूरत पड़ती है। इंडिविजुअल या HUF need not deduct tax where sum credited or paid is exclusively for personal purposes. तो अगर एकदम पर्सनल पर्पसेस के लिए किया हुआ है तो फिर टैक्स काटने की कोई जरूरत नहीं है। आओ ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। ABC Limited makes the following payments to Mr. X, a contractor, for contract work during the previous year 22-23. 20,000 rupees का पेमेंट किया फर्स्ट मई 2022 को, तो एक इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट किया 20,000 रुपए का, 30,000 से कम है, क्या TDS कटेगा? नहीं। 25,000 रुपए का पेमेंट किया ऑन फर्स्ट अगस्त 2022, 30,000 से कम है, क्या TDS कटेगा? नहीं। 28,000, अच्छा अच्छा इस समय ये जो 20,000 और 25,000 मिलाकर कितना हुआ? 45,000 हुआ, तो ये भी अभी 1 लाख क्रॉस नहीं हुआ है एग्रीगेट। फिर 28,000 का पेमेंट किया यहां पर फर्स्ट दिसंबर 2022 को, 30,000 से कम है, क्या TDS कटेगा? नहीं। एग्रीगेट 1 लाख क्रॉस किया क्या? 45 प्लस 28 कितना आएगा? 45 प्लस 28 कितना आएगा? 45 प्लस 28 ये आ जाएगा आपका 28,000, अरे 45 प्लस 28 ये आ जाएगा 73,000, तो अभी भी 1 लाख से कम है तो फिर TDS नहीं कटेगा। आगे देखो, On 1st March 2023, a payment of 30,000 rupees is due to Mr. X on account of a contract work. तो अभी 30,000 रुपए अभी और देना बाकी है। तो जैसे ही आप ये 30,000 का पेमेंट करोगे, इंडिविजुअल तो आपका 30,000 से कम है, ठीक है, इंडिविजुअल में आपको TDS तभी काटना होगा, इंडिविजुअल पेमेंट में आपको TDS तभी काटना होगा अगर आपका पेमेंट, आपका इंडिविजुअल पेमेंट 30,000 क्रॉस करेगा। यहां पर कितना है? यहां पर एग्जैक्टली 30,000 है, तो अगर एग्जैक्टली 30,000 है तो क्या TDS काटने की जरूरत है? नहीं, एग्जैक्टली 30,000 पर TDS काटने की कोई जरूरत नहीं होती है, ठीक है। लेकिन एग्रीगेट अमाउंट अब अगर आप देखो तो 20 प्लस 25 प्लस 28, 73 ऑलरेडी हो चुका है, और जैसे ही 73 में आपने ये 30 को ऐड किया आपका हो गया 1,03,000 रुपए।
आपका ये कितना आ गया, एक लाख तीन हजार रुपए आ गया है। अब इस एक लाख तीन हजार रुपए पर आपको TDS काटना होगा, पूरे पर, सिर्फ तीस हजार पर नहीं, पूरे एक लाख तीन हजार पर आपको TDS काटना होगा। ठीक है, पूरे के पूरे एक लाख तीन हजार पर आप TDS काटोगे। किस रेट से काटोगे, क्योंकि आप इंडिविजुअल को पेमेंट कर रहे हो तो इसलिए एक परसेंट के रेट से आप TDS काटोगे। तो एक लाख तीन हजार, एक लाख तीन हजार ये रहा, इसका जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन, ठीक है, sorry zero point zero zero one क्यों, जीरो पॉइंट जीरो वन, ये आता है आपका वन जीरो थ्री जीरो। तो वन जीरो थ्री जीरो आपने TDS काटा, और अब जो फाइनल पेमेंट आप तीस हजार का करोगे, अब जो फाइनल पेमेंट आप तीस हजार का करोगे उसमें से one zero three zero rupees minus करने के बाद आप फाइनल पेमेंट करोगे। ठीक है, तो यही है, वन जीरो थ्री जीरो काटने के बाद आप फाइनल पेमेंट करोगे। ठीक, आगे देखो, Certain concessions are granted to transport operators in context of tax, cash payments under section 48(3 and deduction of tax uh, at source under section 194C. Elucidate. तो ये आप लोग अपने आप से पढ़ लीजिएगा कि जो भी ट्रांसपोर्ट वाले होते हैं, ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स होते हैं, ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स में क्या हो जाता है, उनको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक का कैश पेमेंट अलाउड है ना। मतलब अगर मैं थर्टी फाइव, अगर मैं कैश पेमेंट किसी एक इंडिविजुअल पर्सन को एक सिंगल डे में करूंगा दस हजार से ऊपर, तो उसका खर्चा मेरे को नहीं मिलेगा ना, entire amount will be disallowed. ये हम लोगों ने पीजीबीपी में भी किया था, फिर computation of total income and tax payable वाले में भी क्वेश्चंस में देखा था कि अगर मैं किसी इंडिविजुअल इंसान को दस हजार से ज्यादा रुपए का कैश पेमेंट कर रहा हूं इन अ सिंगल डे, तो the entire amount will be disallowed, right. लेकिन ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर को थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक का पेमेंट कर सकता हूं। तो एक तो कंसेशन ये हो गया सेक्शन फोर्टी ए थ्री में। दूसरा क्या हो गया कि वन नाइंटी फोर सी में क्या हो गया, वन नाइंटी फोर सी में हो गया कि थर्टी थाउजेंड रुपीज तक के पेमेंट पर TDS भी नहीं काटना, थर्टी थाउजेंड रुपीज के पेमेंट तक TDS भी नहीं काटना, और साल में एक लाख रुपए तक का एग्रीगेट होगा तभी TDS काटना है। ठीक, यही वाली चीज है कि वन नाइंटी टू सी में ये इस तरह टाइप की चीज होती है। No TDS is required to be deducted from any sum, ये वाली चीजें हो जाती हैं। जो ट्रांसपोर्ट वाले होते हैं, जो ट्रांसपोर्ट वाले होते हैं, अगर ये लाइट गुड्स व्हीकल्स वाले होते हैं, he owns ten or less goods carriages at any time during the previous year, he is engaged in the business of plying, hiring and leasing of goods carriages, he has furnished a declaration to in the, uh, to this effect along with the PAN. तो ये जो प्रिजम्पटिव taxation वाले ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स होते हैं, प्रिजम्पटिव taxation वाले फोर्टी फोर ए ई वाले, राइट, फोर्टी फोर ए ई वाले जो ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स होते हैं उनके केस में TDS भी नहीं कटता है। तो ये आपका यहाँ पर आंसर है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स को दो बेनिफिट्स हैं। पहला बेनिफिट्स, आप उनको पैंतीस हजार रुपए तक का पेमेंट कर सकते हो, कोई डिसअलाउंस अट्रैक्ट नहीं होगी। आप अगर पैंतीस हजार रुपए तक का कैश में पेमेंट करते हो तब भी कोई डिसअलाउंस अट्रैक्ट नहीं होगी। और दूसरा बेनिफिट ये है कि ट्रांसपोर्ट आपको कोई TDS भी काटने की जरूरत नहीं है अगर ये लाइट्स गुड्स व्हीकल्स वाला फोर्टी फोर ए ई वाला ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर है तो। इधर देखो, Moon TV, a television channel, made payment of fifty lakh rupees to a production house for the production of program for telecasting as per the specifications given by the channel, right? तभी क्या हुआ, एक प्रोडक्शन हाउस के पास मून टीवी आया, मून टीवी एक प्रोडक्शन हाउस के पास आया और प्रोडक्शन हाउस से कहा कि हमें ऐसा ऐसा टीवी प्रोग्राम चाहिए, हमें ऐसा ऐसा टीवी प्रोग्राम चाहिए, आप ऐसा टीवी प्रोग्राम बनाकर दो। मतलब हम चाहते हैं modernised version of Sherlock Holmes suppose, या मॉडर्नाइज्ड वर्जन ऑफ देवदास, ठीक, कुछ भी मॉडर्नाइज्ड वर्जन हम चाहते हैं। तो मून टीवी ने अप्रोच किया एक प्रोडक्शन हाउस को और उससे कहा कि हमारी ये स्पेसिफिकेशंस हैं, हमारी ये स्पेसिफिकेशंस हैं, चैनल की ये स्पेसिफिकेशंस हैं, उसके हिसाब से आप एक प्रोग्राम बनाइए, आप टीवी प्रोग्राम बनाइए, और उसके लिए 50 लाख रुपए दिया गया। The copyright of the program is also transferred to Moon TV. Would such payment be liable to tax deduction at source under section 194C? Of course, yes. ठीक है, तो क्या हो जाएगा? In this case, since the program is produced by the production house as per the specifications given by the Moon TV, तो मून टीवी ने स्पेसिफाई किया ना, अपनी पर्सनलाइज्ड चॉइस की वजह से आप बनवा रहे हो। आप देखो, आप मकान डायरेक्टली खरीद भी सकते थे, ठीक है, यहां पर वाले कॉन्टेक्स्ट में भी आऊंगा। वैसे अगर आप देखा जाए तो मकान आप डायरेक्टली खरीद भी सकते थे। अगर आप मकान खरीदते हो तो क्या हम ये बोलेंगे कि आपने कॉन्ट्रैक्चुअल सर्विसेज ली हैं? नहीं। लेकिन अगर आप किसी बंदे से कहते हो कि मेरे हिसाब से मकान बना, तो मतलब आपको अपनी स्पेसिफिकेशन आपने बताई ना, तो मकान बना, तो इसमें बोलेंगे ना आपने कॉन्ट्रैक्टर हायर कर रखा है, राइट। तो सिमिलरली अगर कोई टीवी चैनल किसी एक प्रोडक्शन हाउस के पास जाकर कहता है कि मुझे ऐसा टीवी शो चाहिए, तू मेरे हिसाब से टीवी शो बनाकर दे, तो ये तो कॉन्ट्रैक्ट हो गया ना, एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट ही है कि भाई तू मेरे हिसाब से बना कर दे, तो इसमें आपका TDS कटेगा, 194 सी में लगेगा, ठीक। And the copyright is also transferred to the television channel. The same falls within the scope of definition of the term work under section 194C. Therefore, the payment of 50 lakh rupees made by Moon TV to the production house would be subject to tax deduction at source under section 194C. आगे देखो. Also examine whether the provisions of tax deduction at source under section 194C would be attracted if the payment was made by Moon TV for acquisition of telecasting rights of the content already produced by the production house. ठीक है, अभी प्रोडक्शन हाउस ने प्रोग्राम ऑलरेडी बनाकर रखा हुआ है, ठीक है, प्रोडक्शन हाउस ने जो भी, जो भी प्रोड्यूसर्स हैं उन्होंने टीवी शो ऑलरेडी बनाकर रखा हुआ है। मून टीवी बस चाह रहे हैं कि नहीं नहीं ये वाला शो मेरे चैनल पर मैं चलाना चाहता हूं, तो सिर्फ टेलीकास्टिंग राइट्स लेना चाह रहे हैं। तो क्या ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ? नहीं, ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ। तो क्या 194 सी में TDS कटेगा? नहीं। If, however, the payment was made by Moon TV for acquisition of telecasting rights of the content already produced by the production house, there is no contract for carrying out any work as required under section 194C1. Therefore, such payment would not be liable for tax deduction at source under section 194C. ठीक, 194D पर आते हैं, इंश्योरेंस कमीशन। तो नेचर ऑफ पेमेंट क्या हो गया? इंश्योरेंस का कमीशन। पेयर कौन हुआ? Any person responsible for paying any income by way of remuneration और रिवॉर्ड फॉर सोलिसिटिंग और प्रोक्योरिंग इंश्योरेंस बिजनेस। अब देखो इसमें हो क्या रहा है, कौन किसको पेमेंट दे रहा है इसको समझना आप लोग, कौन किसको पेमेंट दे रहा है इसको समझते हैं, ठीक है। एक कंपनी है एलआईसी, एक कंपनी है एलआईसी, ये एलआईसी का एजेंट है, ये एलआईसी का एजेंट है और ये हूं मैं।
ये हूं मैं, ठीक है। एजेंट जो है वो मेरे पास आता है और कहता है एलआईसी का इंश्योरेंस ले लो। मैं कहता हूं ठीक है, मैंने एजेंट को पैसा दिया, एजेंट ने ये पैसा एलआईसी को दे दिया, एलआईसी ने इसी पैसे पर एजेंट को कमीशन दे दिया, एलआईसी ने इसी पैसे पर एजेंट को कमीशन दे दिया, ठीक है। तो अब सवाल ये उठता है कि ये एलआईसी जो इस एजेंट को ये कमीशन दे रही है, क्या इस कमीशन को पे करते समय एलआईसी इसका TDS काटेगी? ये सवाल है, ठीक है। सवाल ये नहीं है कि मैं प्रीमियम जब पे करूंगा एलआईसी को तो फिर मैं TDS काटूंगा या नहीं, this is not the question. The question is कि जब ये इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कंपनी अपने एजेंट को कमीशन देगी, क्यों कमीशन देगी? क्योंकि इस एजेंट ने निष्ठेन से, अ, निष्ठेन का, निष्ठेन का इंश्योरेंस करवा दिया एलआईसी से, ठीक है। तो बिजनेस प्रोक्योर किया, इस एजेंट ने क्या किया, निष्ठेन से बिजनेस लाकर एलआईसी को दिया, तो इसके लिए एलआईसी अब एजेंट को कमीशन दे रही है, इस कमीशन पर TDS काटा जाएगा या नहीं, दैट्स द क्वेश्चन। तो नेचर ऑफ पेमेंट ये हो गया, insurance commission, payer any person responsible for paying any income by way of remuneration और reward for soliciting और प्रोक्योरिंग इंश्योरेंस बिजनेस, रेसिपिएंट कोई भी हो सकता है, टाइम ऑफ डिडक्शन पेमेंट और credit whichever is earlier, rate of TDS होगा 5%, थ्रेशोल्ड लिमिट होगी 15,000 से ऊपर इन अ फाइनेंशियल ईयर, ठीक है, सिंपल। नेक्स्ट 194 डी है। तो अब देखो यही सारी चीजें जो आपको थोड़ी बहुत याद करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं बहुत ज्यादा हम लोग एक दिन में नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा ही करेंगे, ठीक है। ऑल्दो एक घंटा हो चुका है, लेकिन अभी जितना आज के लिए मैंने प्लान किया था उतना तो मैं कर-, करवाऊंगा ही करवाऊंगा, ठीक। देखो नेचर ऑफ पेमेंट 194 डीए क्या है, payment in respect of life insurance policy. देखो nature of payment any sum under life insurance policy, payer कौन है, any person responsible for paying any sum under life insurance policy including the sum allocated by way of bonus. मतलब अब देखो ये पैसा क्या हुआ कि मैंने एलआईसी के पास से अपना प्रीमियम करवा लिया, एलआईसी के पास मैंने अपना प्रीमियम करवा लिया, एलआईसी के पास मैंने अपना प्रीमियम, मैंने अपनी इंश्योरेंस करवा लिया, मैं इसको प्रीमियम्स पे कर रहा हूं, मैं इसको प्रीमियम्स पे कर रहा हूं, ठीक है। कभी भी मैच्योरिटी हुई या जरूरत पड़ी तो एलआईसी मुझे पैसा देगी, एलआईसी मुझे पैसा देगी। सवाल ये उठता है कि जब एलआईसी मुझे पैसा देगी मैच्योरिटी पर या कभी भी या बोनस करते समय या कुछ भी, तो क्या एलआईसी TDS काटेगी? दैट्स द क्वेश्चन, ठीक है। प्रीमियम की बात नहीं हो रही है यहां पर, बात हो रही है जब एलआईसी मुझे पेमेंट करेगी, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी मैंने एलआईसी के पास ली है, जब एलआईसी मुझे इस पर पेमेंट करेगी तो क्या TDS कटेगा? लेट्स सी। तो ये है any person responsible for paying any sum under life insurance policy including the sum, uh, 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 including the sum allocated by way of bonus. Recipient कौन हो जाएगा? कोई भी। Time of deduction at the time of payment, यहां पर पेमेंट और क्रेडिट व्हिचएवर इज अर्लियर नहीं है, तो ये भी याद रखना होगा, तभी धीरे धीरे करने हैं, बट बहुत ज्यादा लोड मत लेना। आपने देखा ही क्वेश्चंस कितने आसान हैं, क्वेश्चंस करने में कितना मजा आ रहा है। तो हम कई सारे सेक्शंस करेंगे, उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस आएंगे। एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो कॉम्प्रिहेंसिव टाइप के क्वेश्चंस होते हैं कि एक बड़े से क्वेश्चन में ही अलग-अलग चीजें आ जाएंगी। तो धीरे धीरे जब हम लोग करते रहेंगे ना, तो अभी आप लोग बस इन चीजों को दिमाग में बैठाते रहो, जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो आपको और क्लैरिटी के साथ चीजें समझ पाएंगे।
Rate of TDS 5% of the amount of income comprised, 5% of the amount of income comprised. इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि मैंने सपोज प्रीमियम पे कर दिए, टोटल प्रीमियम्स मैंने पे कर दिए एक लाख रुपए के, टोटल प्रीमियम्स मैंने पे कर दिए एक लाख रुपए के। अब एलआईसी ने मेरे को डेढ़ लाख रुपए का पेमेंट किया, तो टैक्स किस पर लगेगा, TDS किस पर कटेगा? TDS पचास हजार पे कटेगा, पूरे डेढ़ लाख पर नहीं कटेगा, ठीक है। TDS कटता है on the amount of income comprised, right. तो मैंने टोटल प्रीमियम्स जितने भी हर साल दस दस हजार रुपए के प्रीमियम्स पे कर रहा था, टोटल मैंने एक लाख रुपए का प्रीमियम पे कर दिया, राइट। और एलआईसी ने मुझे डेढ़ लाख रुपए दिया, तो पचास हजार रुपए एलआईसी के, एलआईसी ने ज्यादा दिया, तो सिर्फ इस पर एलआईसी TDS काटेगा, ठीक। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है? Greater than one lakh rupees, aggregate amount payment to a payee in a financial year. तो अगर एक लाख से ज्यादा का पैसा एलआईसी देता है तो फिर वो TDS काटेगा। Next, examine the applicability of the provisions of tax deduction at source under section 194 DA in the following cases. Mr. X, a resident, is due to receive 4.5 lakh rupees on 31st March 2023 towards maturity proceeds of LIC policy taken on 1st April 2020, for which the sum assured was 4 lakh rupees and the annual premium is 1,25,000 rupees. Annual premium कितना था? Annual premium था 1,25,000 rupees. ठीक है, एनुअल प्रीमियम कितना हुआ? एनुअल प्रीमियम हुआ 1,25,000 रुपीस। अब सुनो मेरी बात बहुत ध्यान से। आपको पता है कि अगर आप एलआईसी में या कहीं पर भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हो, ठीक है, तो उसमें दो चीजें होती हैं। एक तो 80C का डिडक्शन मिलता है और दूसरा एग्जेम्पशन होता है 10-10D में। दूसरा एग्जेम्पशन होता है 10-10D में। इनफैक्ट I am sure आप में से कई सारे लोग तो सोच भी रहे होंगे कि सर एलआईसी का जो भी पेमेंट दिया जाता है उसका तो 10-10D में एग्जेम्पशन होता है, लेकिन 10-10D में एग्जेम्पशन कब होगा? अगर पॉलिसी आपने फर्स्ट अप्रैल 2012 के बाद ली, सॉरी हाँ फर्स्ट अप्रैल 2012 के बाद जैसे आपने पॉलिसी ली है, या फर्स्ट अप्रैल 2013 ही मान लो, फर्स्ट अप्रैल 2013 के बाद आपने पॉलिसी ली है और एक्चुअल कैपिटल सम अश्योर्ड के 10% से ज्यादा का प्रीमियम है तो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। ठीक है, एक्चुअल कैपिटल अश्योर्ड के 10% से ज्यादा का प्रीमियम है तो अब तो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, तब ना तो डिडक्शन मिलेगा 80C में और ना ही एग्जेम्पशन मिलेगा 10-10D में। अगर ऐसे में एग्जेम्पशन नहीं मिला तभी TDS काटा जाएगा, ठीक है, तभी TDS काटा जाएगा। आओ इसको इससे समझते हैं। जैसे यहां पर कितना है कि सम अश्योर्ड कितना था, 4 लाख का सम अश्योर्ड था, ठीक है, तो 4 लाख का 10% कितना होगा, 4 लाख का 10% होगा 40,000। अगर एनुअल प्रीमियम 30,000 होता, अगर एनुअल प्रीमियम 30,000 होता तो फिर जितना भी ये मैच्योरिटी के समय मिला 4,50,000, जितना भी पैसा 4.5 लाख रुपए मैच्योरिटी के समय मिलता, ये एग्जेम्प्ट हो जाता अंडर सेक्शन 10-10D। और अगर किसी इनकम पर टैक्स ही नहीं लग रहा है तो उस पर TDS थोड़ी काटा जाएगा, ठीक है, अगर किसी इनकम पर टैक्स लगना ही नहीं है तब थोड़ी उस पर TDS काटा जाएगा, ये एकदम कॉमन सेंस वाली बात है। ठीक है, पर इस वाले केस में देखो, चार लाख रुपए is the actual capital sum assured, premium जा रहा है एक लाख पच्चीस हजार का, तो ये प्रीमियम दस परसेंट से तो बहुत ज्यादा है, तो क्या इस पर टेन टेन डी का एग्जेम्पशन लगेगा? इस पर टेन टेन डी का एग्जेम्पशन आपको नहीं मिलेगा, और अगर इस पर आपको टेन टेन डी का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा तो फिर क्या होगा, ये पैसा टैक्सेबल हो जाएगा। तो TDS कटेगा क्या? हाँ TDS कटेगा। किस अमाउंट पर TDS कटेगा? साढ़े चार लाख पर कटेगा क्या? नहीं, यही तो अभी हम लोगों ने बात की ना, the amount of income comprised, the amount of income comprised. ठीक है, तो आओ देखते हैं अभी ये क्या हुआ। Mister X resident is due to receive 4.5 lakhs on 31st March 23 towards maturity. First April 2020 को इन्होंने पॉलिसी ली थी और हर साल एक लाख पच्चीस हजार रुपए इन्होंने पे किया। तो बीस इक्कीस में एक लाख पच्चीस हजार पे किया होगा, इक्कीस बाईस में एक लाख पच्चीस हजार रुपए किया होगा, बाईस तेईस में एक लाख पच्चीस हजार इन्होंने पे किया होगा। तो एक लाख पच्चीस हजार इंटू थ्री, ये इन्हों-, इनका एग्रीगेट पेमेंट है, एग्रीगेट प्रीमियम है, one lakh twenty five thousand into three, तो three lakh seventy five thousand rupees का एग्रीगेट प्रीमियम ये पे कर चुके हैं और इनको मिल कितना रहा है, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिल रहा है। एम प्लस फिर four lakh fifty thousand rupees minus M R C is equal to seventy five thousand rupees, seventy five thousand rupees है। तो क्या इस सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज पर TDS कट जाएगा? यस, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज पर TDS कट जाएगा। ठीक है, देखो ये देखिए फिर से देखो, अभी आपको और क्लियरली ये समझ में आया होगा। अगर एग्रीगेट अमाउंट ऑफ पेमेंट एक लाख से ज्यादा है तो फाइव परसेंट TDS कटेगा on the amount of income comprised. ठीक है, ये मत बोलना यहां पर कि सर पचहत्तर हजार ही तो है, पचहत्तर हजार तो एक लाख से कम है। ठीक है, पचहत्तर हजार नहीं देखा जाएगा, TDS लगेगा या नहीं लगेगा इसके लिए फोर पॉइंट फाइव देखा जाएगा। ठीक है, कि एग्रीगेट कितना पे किया गया, एग्रीगेट एक लाख से ज्यादा पे किया गया तो TDS कटेगा। ठीक है, अब TDS किस पर कटेगा, इनकम वाले पोर्शन पर कटेगा। इनकम वाला पोर्शन कितना है, इनकम वाला पोर्शन सेवेंटी फाइव थाउजेंड का। ठीक, तो TDS इस पर फाइव परसेंट के रेट से कट जाएगा, तो फाइव परसेंट के रेट से सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज पर ये कट जाएगा। आइए देखते हैं मिस्टर वाई, अब देख लो किस तरह से चीजें कनेक्ट हुई जा रही हैं, हुए ही जा रही हैं मतलब। ठीक, let's see, Mister Y, a resident, is due to receive 3.95 lakh rupees on 31st March 2023 on LIC policy taken on 31st March 2012. तो 31st March 2012 तक भी 10% का था, 20% का था, क्या था?
क्या था? थर्टी फर्स्ट मार्च 2012 तक 20% का था। ये एक्चुअल कैपिटल सम अश्योर्ड के 20% तक भी अगर आपने पे किया तो अलाउड है, ठीक है। For which the sum assured is 3.5 lakh rupees and the annual premium is 26,100 rupees, ठीक है। तो actual capital sum assured is 3.5 lakh rupees, इसका 20% कितना आता है? 3.5, 3,50,000 रुपीज, इसका 20% आता है 70,000 रुपीज। इसने प्रीमियम, एनुअल प्रीमियम है कितना? एनुअल प्रीमियम 26,100 रुपए का है। क्योंकि एनुअल प्रीमियम बीस हजार से क-, बीस परसेंट से कम है तो ये जो भी मैच्योरिटी होगी ये टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट होगी, ये टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट होगी। तो क्या TDS कटेगा? कटना तो नहीं चाहिए, ठीक है। तो since the annual premium is less than 20% of the sum assured in respect of a policy taken before 1st April 2012, the sum of 3.95 lakh rupees due to Mr. Y would be exempt under section 1010D in his hands. Hence, no tax is required to be deducted at source under section 194DA on such sum payable to Mr. Y. I hope यहाँ तक की बात आपको क्लियरली समझ में आ रही है। थर्ड देखो, Mr. Z, a resident, is due to receive 95,000 rupees on 1st August 22 towards maturity proceeds of LIC policy taken on 1st August 2016. 1st August 2016 यानी 10% ही देखा जाएगा, for which the sum assured is 90,000 and annual premium was, uh, 10,000. तो 90,000 है, 90,000 का 10% कितना होता है? 9,000, लेकिन प्रीमियम पे किया जा रहा है 10,000, तो 10-10D में एग्जेम्पशन नहीं होगा। अगर 10-10D में एग्जेम्पशन नहीं होगा, अगर 10-10D में एग्जेम्पशन नहीं होगा तो फिर TDS कटेगा। TDS कब कटेगा? अगर एग्रीगेट पेमेंट 1 लाख से ज्यादा होगा। यहां एग्रीगेट पेमेंट 95,000 है, एग्रीगेट पेमेंट 1 लाख से कम है, तो क्योंकि एग्रीगेट पेमेंट 1 लाख से कम है इसलिए TDS नहीं कटना चाहिए। Even though the annual premium exceeds 10% of the sum assured in the respect of policy taken after 31st March 2012, and consequently the maturity proceeds of 95,000 rupees due on 1st August 22 would not be exempt under section 1010D in the hands of Mr. Z, the tax deduction provisions under section 194D are not attracted since the maturity proceeds are less than 1 lakh rupees. I'm sure सबको समझ में आ गया। बोलो NISH10 forever, बोलो NISH10 forever। और फटाफट से आप लोग वीडियो को भी लाइक कर दीजिए जिन्होंने भी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सेक्शन है 194E, payments to non resident sportsman और स्पोर्ट्स एसोसिएशन। नॉन रेजिडेंट स्पोर्ट्समैन और स्पोर्ट्स एसोसिएशन को अगर आप लोग पेमेंट करते हो तो फिर क्या होता है? लेट्स सी, ये जो ये ग्रीन कलर की बॉटल है, देखो ये वाला पोर्शन गायब हो गया, <laughs> ग्रीन कलर की बॉटल। एनीवे आइए, सेक्शन 194E, payments to non resident sportsman और स्पोर्ट्स एसोसिएशंस।
Nature of payment, payment to non resident sportsman या sports association of income refer to in section 115 BBA, जो भी हो ये। पेयर क्या है? Any person responsible for making the payment. तो कोई भी अगर नॉन रेजिडेंट स्पोर्ट्समैन को या स्पोर्ट्स एसोसिएशन को पेमेंट करेगा वही आपका पेयर हो जाएगा। Recipient, non-resident sportsman including an athlete or an entertainer who is not a citizen of India or a non-resident sports association or institution. तो एथलीट को या एंटरटेनर को या किसी को भी दिया। टाइम ऑफ डिडक्शन होगा at the time of credit या payment whichever is earlier. तो पेमेंट और credit whichever is earlier. Rate of TDS होगा आपका 20.8%। देखो यहां पर बात ही ना, नॉन रेजिडेंट को पेमेंट अगर आप करते हो तो फिर हेल्थ सरचार्ज और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आपका लगता है, ठीक है। तो यहां पर 20% का रेट है, 20% का रेट है प्लस 4% का ये है एजुकेशन सेस। तो एजुकेशन सेस किस पर लगता है? 4% ऑफ 20% यानी 8, ठीक है, तो 20.8, ठीक है। एजुकेशन सेस तो उस पर लगता है ना, 20% के ऊपर लगेगा, 20% प्लस 4% 24% नहीं हो जाएगा, 20% प्लस 4% ऑफ 20% तो 0.8। थ्रेशोल्ड लिमिट है, नो थ्रेशोल्ड लिमिट, काटना ही पड़ेगा। आओ देखो, Calculate the amount of tax to be deducted at source on payment made to Ricky Ponting, an Australian cricketer non-resident in India, by a newspaper for contribution of articles of 25,000 rupees. तो 20.8% से कट जाएगा, सिंपल है, ठीक है। रिकी पॉन्टिंग है, नॉन रेजिडेंट स्पोर्ट्स पर्सन है। नेक्स्ट आता है 194 EE, payment in respect of deposits under national saving scheme etcetera. तो nature of payment, payment of deposit under national saving scheme, any person responsible for paying, recipient हो जाएगा इंडिविजुअल या HUF, time of payment, rate of TDS 10% और ये आपका ढाई हजार से ज्यादा का ढाई हजार से ज्यादा की थ्रेशोल्ड, वेरी सिंपल, ठीक। Next 194 F, repurchase of units, repurchase of units by mutual fund और यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, ये जाने दो अभी क्योंकि ये आपके मतलब ये हट चुका है, ये प्रैक्टिकली अब पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, प्रैक्टिकली अब ये नॉन एग्जिस्टेंट हो गया तो इसको छोड़ दो। Last section for today 194 G, commission etcetera on sale of lottery tickets. तो जी से गैम्बलिंग, जी फॉर गैम्बलिंग, इस तरह से याद रख सकते हो। लॉटरी टिकट्स, लॉटरी टिकट्स के लिए 194 जी क्या होगा? Commission etcetera on sale of lottery tickets. अब देखो यहां पर ये लॉटरी नहीं है, वो, वो विनिंग फ्रॉम लॉटरीज था, जो 194 बी अगर आप सोच रहे हो, 194 बी में विनिंग्स फ्रॉम लॉटरीज था। मैंने लॉटरी का टिकट लिया, मेरी लॉटरी निकल गई, अब जो भी लॉटरी वाली कंपनी मेरे को करोड़ों रुपया देगी उसमें से 30% TDS काट कर देगी, ठीक है। लेकिन लॉटरी वाली कंपनी ने अपने एजेंट्स बैठा रखे होंगे ना जो लॉटरी के टिकट्स बेच रहे हैं, ठीक है, लॉटरी के टिकट्स बेच रहे हैं, तो जितने भी टिकट्स बिकेंगे उन पर लॉटरी की कंपनी जो है वो अपने एजेंट्स को कमीशन देगी, उस कमीशन पर कितना TDS काटा जाएगा वो बात यहां पर हो रही है। The nature of payment, commission on sale of lottery tickets. Payer, any person responsible for paying any income by way of commission, remuneration or price by whatever name called on lottery tickets. Recipient, any person stocking, distributing, purchasing or selling lottery tickets. तो जो लोग लॉटरी के टिकट्स बेचते हैं उनको जो कमीशन मिल रहा है कंपनी की तरफ से, उसके बारे में यहां पर बात हो रही है। Time of deduction, payment of credit whichever is earlier, rate of TDS 5%, threshold limit 15,000 रुपए से ज्यादा।
थ्रेशोल्ड लिमिट पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा। ठीक है, तो एक घंटा तेरह मिनट की क्लास हो गई। यहीं तक का आज मैंने प्लान किया था 194 जी तक का, बाकी ये 194 एच से हम लोग कल से अपना कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, इसको रिवाइज कर लेना, एक आध बार पढ़ लेना, थोड़ा सा चाहो तो चार्ट वार्ट बना लो। मैं आपको बहुत समराइज्ड फॉर्म में ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को दी हैं, और बिल्कुल परेशान मत होना, जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने किए हैं उनकी तो प्रैक्टिस कर ही लो, और बाकी हम लोग यानी ये जो पांच दिन की क्लासेस हैं इसी में हम लोग काफी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, तो अच्छे से सब कुछ होता हुआ चलेगा। ठीक है, तो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ अभी अनअकैडमी प्लस का Subscription कैसे लेना है। तो आप स्टार्ट लर्निंग पर जाओगे, स्टार्ट लर्निंग पर जाने के बाद आप यहाँ पर अपना गोल सर्च करोगे। गोल, अरे ये नो गोल फाउंड कैसे हो सकता है भाई, चलो यहाँ पर मैं गोल सर्च कर लूँ, CA intermediate, no goals found. अच्छा नो गोल्स फाउंड, ऐसा कैसे हो सकता है? हाँ ये आया, अब देखो। ठीक है, तो यहाँ पर आए सीए, सीए पर आए, मुझे लगा ये ये रिकॉर्ड करते समय पता लग रहा है अनअकैडमी ने ये वाला काम ही छोड़ दिया, ऐसे थोड़ी होगा, मैं तो एकदम सड़क पर आ जाऊंगा। तो CA Intermediate पर क्लिक करोगे, CA Intermediate पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ आप Subscription प्लान्स पर क्लिक करोगे, Subscription प्लान्स पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शंस आएंगे, लाइट, प्लस और आइकॉनिक के। आप गेट प्लस पर क्लिक कर दीजिएगा। गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा और यहाँ पर आप मेरा कोड एंटर कर देंगे NISH10 और इसको अप्लाई कर देंगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो do subscribe to Unacademy plus and use my code. अरे 20% चल रहा है अभी भी, अभी भी 20% चल रहा है, तो ऑफर एक्सटेंड हो गया आपका। ठीक है, आप इस वाले session को सेवनटीन्थ फरवरी को देख रहे हो, पर मैं सिक्सटीन्थ को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ठीक है, तो अभी भी ये ऑफर चल रहा है, तो दैट्स दैट्स अमेजिंग। तो 20% ऑफ वाला ऑफर चल रहा है, तो आप इसको देख सकते हो। ठीक है, thank you so much everyone, take care, see you all tomorrow. Please revise करते रहना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना session कैसा लगा। मिलते हैं कल, टेक केयर, बाय बाय।